नमस्कार दोस्तों, आवाज़ और वीडियो क्लियर है तो पहले हम इसका फैसला कर लेते हैं कि आवाज़ वीडियो क्लियर है तो फिर हम आगे इसको शुरू करें, क्योंकि मैं दूसरे फ़ोन में कमेंट पढ़ रहा हूँ, पर मुझे जब मुझे मेरा ही चैनल नहीं मिल रहा है तो बताओ क्या चैनल ग्रोथ करेगा। नहीं मिल रहा बॉस। मुझे मेरा चैनल ढूँढने में टाइम लग रहा है तो सोचो चैनल कहाँ से ग्रोथ करेगा। <laughs> तो अगर आप लोगों में से कुछ कोई लोग देख रहे हैं, कुछ लोग, तो पहले ये बता दें कि वीडियो और आवाज़ क्लियर है तो फिर हम आगे का शुरू करते हैं। फिर जिसको जो भी सवाल पूछना है सवाल पूछना। आज मुझे नहीं मालूम मैं ज़्यादा कितनी देर लाइव रहूँगा, ज़रूरी नहीं कि हर बार की तरह मैं तीन घंटे ही लाइव रहूँ, पर अगर आपको कोई भी सवाल पूछना है, मेरे वीडियो को लेकर के कोई डाउट है, मुझे लेकर के कोई डाउट है, किसी को लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, फ्रॉड हूँ, तो कुछ भी सवाल आप पूछो, जिसका भी आप जवाब मुझसे जानना चाहते हो, मैं आपके सारे सवालों का जवाब देने के बाद ही लाइव बंद करूंगा, ठीक है? फिकर नॉट। तेईस लोग देख रहे हैं और सिर्फ तीन लाइक हैं। ये इसी वजह से ना रिकमेंडेशन नहीं जाता। मुझे लाइक वाइक से कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मेरी भाषा शैली जैसी है, वैसे भी कोई लाइक नहीं करने वाला। पर क्या होता है कि वो यूट्यूब आप लोगों को नोटिफिकेशन नहीं भेजता, ये मुझे अभी थोड़े दिन पहले ही मालूम पड़ा।
Romil Gala, hello Rakesh sir कैसे हो? मुझे travel and knowledge में अभी भी ब्लॉक रखा है आपने। आ, हो सकता है शायद मतलब मैंने बाई चांस आपको अनब्लॉक ना किया हो, तो मैं अभी ये लाइव ख़त्म करके आ, उसको चेक करूंगा। अगर अगर आप ब्लॉक हुए तो मैं आपको अनब्लॉक कर दूंगा। मतलब मेरी ऐसी इंटेंशन नहीं होती, कई बार कुछ आर्ग्यूमेंट्स होते हैं या कई बार कुछ आर्ग्यूमेंट्स भी नहीं, कई बार ऐसा लगता है कि ब्लॉक कर देना चाहिए या वो, हालांकि मैं ब्लॉक करने के हक में नहीं रहता हूँ, पर बहुत लास्ट स्टेज पे करता हूँ, पर मैं थोड़े दिन बाद सबको अनब्लॉक कर देता हूँ। बाई चांस शायद मुझे, मैं श्योर नहीं हूँ, पर अगर मैं चेक करूंगा, अगर आप ब्लॉक में हुए तो मैं आपको इमीडिएटली अनब्लॉक कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। फिर बात करेंगे, फिर लड़ेंगे, फिर लड़ेंगे, फिर ब्लॉक कर दूंगा, फिर अनब्लॉक कर दूंगा, चलता रहेगा। पर लड़ना जरूरी ये नहीं कि अगर मैंने आपको मतलब मेरे ब्लॉक होने की वजह से आपके मन में मेरे को लेके कोई बात हो तो वो बोलने से मत रुकना। बाबू भाई hello, S M hi sir good evening, कैसे हो? मैं एकदम बढ़िया S M. Umesh Bansal, gambling में लॉस कैसे रिकवर करें? बॉस मैंने हजार बार बोला है कि gambling जो है वो एक माइंड गेम है, इसमें लॉस रिकवर नहीं हो सकता, इसमें फ्रेश विनिंग होती है। जब आप लॉस रिकवर की बात करते हो तो आप सोचो कि आप क्या बात कर रहे हो। आप पहले कह रहे हो कि पहले तो आपने दे दिया पाँच दस लाख रुपया, बीस लाख, पचास लाख, जो भी जिसकी जैसी औकात है उसने दे दिया। अब वो कह रहा है मेरा लॉस रिकवर हो जाए, मतलब वो हारा हुआ पैसा वापस चाहता है। तो क्या इसी के लिए बैठे हो, पहले दे देंगे फिर उसको लेने आएंगे? ये ऐसा सिस्टम ही नहीं है। क्योंकि जब आप लॉस रिकवर वर्ड यूज करते हो तो इसका मतलब ये कि आपका गया हुआ पैसा आपके दिमाग के ऊपर हावी है। रिकवरी वर्ड निकाल दो अपने दिमाग से, जो चले गया वो उसका हो गया, आपका नहीं है वो। आपने शर्त लगाई, आप शर्त हार गए, पैसा उसका हो गया। अब आपको शर्त का हारा हुआ पैसा वापस नहीं मिलेगा। रिकवरी जैसा कोई वर्ड एग्जिस्ट नहीं करता है gambling के अंदर। जितने लोग रिकवरी के नाम पर आपको मिलेंगे वो या तो आपको बेवकूफ बनाएंगे या आप खुद अपने आप को बेवकूफ बनाओगे रिकवरी के नाम पर। फिर फिर क्या होगा, फ्रेश विनिंग होगी, नई शर्त लगेगी, नई बार इस बार आप जीतोगे अगर आपके अंदर स्किल हुआ तो, ढंग से शर्त लगाई तो। और कोशिश ये करोगे इन सबसे निकल ही जाओ तो बहुत ही बढ़िया है। जब मुझसे कोई कहता है ना अब रिकवरी हो जाएगी क्या, तो भाई फिर रिकवरी हो जाएगी फिर क्या करेगा, अच्छा मैं फिर बंद कर दूंगा। तो भाई पहले आए, पैसा दिया, अब अपने आप पैसा वापस ले लिया और अब अपने घर में जाके चादर उड़ के सो जाओगे। तो आपका जन्म किस लिए हुआ था, casino को अमीर बनाने के लिए? S B Sojib, hello sir कैसे हो? मैं एकदम बढ़िया, फिट एंड फाइन हमेशा की तरह। Nobita Nobi Nobi, hello sir good evening, good evening Nobita. Unknown Unknown boy, sir football betting के बारे में कुछ बताइए। देखो स्पोर्ट्स बैटिंग के बारे में मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं, क्रिकेट के बारे में थोड़ी बहुत है, पर स्पोर्ट्स बैटिंग के नियम जो होते हैं ना, मैंने जितना समझा है, ऐसा नहीं कि मेरे को उसके बारे में डीप नॉलेज है, पर स्पोर्ट्स बैटिंग में मैंने हमेशा जो महसूस किया है, ज़्यादातर वही लोग इसमें विन करते हैं या अक्सर विन करते हैं और लॉस कम होते हैं जिनके, वो वो लोग होते हैं जो सिर्फ हार जीत पर लगाते हैं और अपनी कैलकुलेशन, अपने तजुर्बे या जो भी उनकी रिसर्च है उसके बाद में जिस टीम को उन्होंने माना कि ये टीम जीतेगी या जो जिस भी तरीके से पैसा लगा उसका बैठ के चैन से सो जाते हैं। फिर वो मैच में बंदर की तरह उड़कियां नहीं मारते कि अब इधर इधर का भाव गिर गया तो इधर भाग गए, उधर का भाव गिर गया तो उधर भाग गए, वो फिर दोनों तरफ माइनस हो जाते हैं। कभी कभी दोनों तरफ प्लस होते हैं, पर ज्यादातर वो दोनों तरफ माइनस हो जाते हैं। तो सीधा हार जीत के ऊपर पैसा लगाओ, चुपचाप अपने घर में बैठो, नतीजा आएगा। एक शर्त की तरह करो ना, यस और नो। हेलो हवा Singh ji, Sujeet Sharma maths, hello sir कैसे हैं आप? मेरी जिंदगी अब मेरी जिंदगी नर्क बन गई है, मैंने अपनी बाइक तक बेच दी, आज मेरे पास कुछ भी नहीं बचा, घर में किसी को पता नहीं है। ये तो और खतरनाक बात है कि घर में किसी को पता भी नहीं है। सोचो कि ये तो एक वो वाली बात हो गई कोड़ और उसमें भी खुजली, मतलब एक तो वैसे ही इतनी बड़ी गलती, ऊपर से मन भी नहीं हल्का कर सकते, किसी को बता भी नहीं सकते, ये एक और अलग से साइकोलॉजिकल प्रेशर है कि घर में पता नहीं है, घर में पता लगेगा तो क्या होगा। बॉस देखो, कई बार हम जाने अनजाने में कुछ ऐसे रास्तों पर निकल पड़ते हैं जिसकी वजह से हमें नुकसान उठाने पड़ते हैं, और ये जरूरी नहीं कि फाइनेंशियल हो, पर हम casino के चैनल पर हैं तो हम casino से होने वाले लॉस, gambling से होने वाले लॉस की बात कर रहे हैं, पर पैसों के लॉस के अलावा भी हम कई बार कुछ गलत फैसले ले लेते हैं जिसकी वजह से हमें बहुत नुकसान उठाने पड़ते हैं। तो अब उस नुकसान के ऊपर, अब जो नुकसान हो गया आप उसको बदल नहीं सकते ना, आप बदल के दिखा दो, मतलब आप, आप आपके रोने से, हाय हाय करने से वो बदल नहीं सकता। वो बदलेगा आपके समझदार बन के दोबारा से अच्छे एक्शन लेने से, उसके नतीजे जो हो गया उसको तो आप नहीं बदल सकते, आने वाले दिनों को बेहतर बना सकते हो। तो मेरा तो सिंपल सा है, मैं, मैं अपने पास्ट में, मतलब ऐसा थोड़ी कि मुझसे गलतियां नहीं होती, पर मैं अपनी गलतियों पर थोड़ी देर पछताना तो स्वाभाविक है, पर उसको लेकर के मैं ज़्यादा वो देर तक अपराध बोध नहीं रख पाता अपने ऊपर, और फिर नए ऐसे काम करता हूँ जिससे कि अच्छे बेहतर रिजल्ट हो जाए। गलती जो आपने कर दी है, जो पास्ट है ना, वो एक लाइन की तरह है कि जिसको आप मिटा नहीं सकते, आप उसके लिए आगे एक बड़ी लाइन खींच सकते हो जिससे वो छोटी हो जाती है। आप उसे मिटा नहीं सकते ना जो आपने कर दिया। अगर आपने जुआ खेला, जुए में हार गए, तो दुनिया की कोई ताकत नहीं उसको बदल सकती, वो तो हार गए आप। अब आगे आपको क्या करना है, आप उससे ये डिसाइड कर सकते हो कि उससे कैसे निकलोगे। ओल्ड प्लेयर बजिया बाईजिया फैन क्लब, परी मैच ऑनलाइन गेम, ऑनलाइन में, ऑनलाइन में कैसे खेलना है? थैंक यू आप लोगों का बताने के लिए कि आवाज़ क्लियर है। एस बी सोजीब कह रहे हैं कि ऑनलाइन में कैसे खेलना है। बॉस अगर अभी आपको ऑनलाइन में खेलना नहीं आता है तो आप मत खेलो, ये बहुत बुरा ट्रैप है, इसमें फंस जाओगे और आपका सारा पैसा चला जाएगा। आप सोचते रह जाओगे, आपकी आंखों के आगे धीरे धीरे दीमक की तरह सब चाट जाएगा आपका पैसा। इसमें मत पड़ो, कुछ नहीं रखा है। अगर अभी शुरुआत है या शुरुआत करने जा रहे हो तो निकल जाओ इससे, नहीं तो आने वाले दिनों में आप बोलोगे कि यार मैंने लाइव में सुना था, वो आदमी ने बोला था, हमने बात नहीं मानी। Satinder Singh good evening, S R group thank you बताने के लिए क्लियर है। संजीव राज, 20 लाख लॉस सुसाइड या बाउंस बैक पर कैसे? देखो सुसाइड से तो कोई हल है नहीं। अगर सुसाइड करने से कोई आपका सारी चीज़ें सुधर जाती हैं, पैसा आ जाता है और आपके पीछे वालों को भी जो पीछे रह जाएंगे उनको भी कोई दिक्कत ना हो, तब तो सुसाइड का फ़ायदा है। पर क्या होगा, मान लो पैसा तो आना नहीं है और पैसा आ भी गया मान लो किसी तरीके से इंश्योरेंस इंश्योरेंस से कुछ से, तो क्या पीछे वाले पैसों को चाटेंगे जिंदा आदमी को खोके? तो सुसाइड तो कोई सॉल्यूशन है ही नहीं, वो तो वो तो बेकार की बात है मतलब। और वैसे भी गैम्बलर सुसाइड नहीं करते, वो gambling उनको इतना मजबूत बना देता ना कि वो सुसाइड तो नहीं करते, पर ऐसे थॉट आने भी नहीं चाहिए। रह गई बात बाउंस बैक की, तो दो तरीके से बाउंस बैक हो सकता है। एक, gambling को छोड़ करके नया करियर बना के नए तरीके से अपने जो भी आपके अंदर स्किल है, बिजनेस है, जॉब है, जो भी है, उसमें कुछ साल में आप लोग वापस पहले वाली पोजीशन पर आ जाओगे। अभी आपको डर लगेगा नहीं नहीं कहाँ से आएंगे, इतना मोटा पैसा कहाँ से आएगा। जब इतना मोटा पैसा जा सकता है तो इतना मोटा पैसा आ भी सकता है। जिंदगी बहुत बड़ी है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई रास्ते खुल जाते हैं। दूसरा तरीका ये कि अगर आप जिद पे अड़ोगे gambling से ही पैसा वापस लाना है, तो फिर आपको सबसे पहले कोई एक गेम चुननी पड़ेगी। एक गेम को चुन करके उसके स्किल को समझना पड़ेगा, अपने माइंड गेम को समझना पड़ेगा कि कहाँ मैं गलती करता हूँ, कहाँ मुझ में पेशेंस नहीं है। मैं अगर पेशेंस तो देखो होता नहीं है जुआरियों में, तो अगर पेशेंस नहीं है तो क्या-क्या ऐसी रोकथाम करें कि जिससे पेशेंस नहीं होने पर भी हम बच सकें। जैसे मैंने एक बात हमेशा बोलता हूं मैं कि small small win small small withdrawal, कि छोटा छोटा विड्रॉल करो। ये इसलिए बोलता हूं क्योंकि अगर बड़े विड्रॉल तक तो आप रुक ही नहीं पाओगे ना, आपसे फिर गलती हो जाएगी, सारा पैसा दे दोगे। तो छोटा छोटा विड्रॉल करते रहो।
ये इसीलिए बोला कि भी पेशेंस नहीं होता है जुआरियों में। दूसरा मैंने बोला हमेशा छोटा पैसा डिपॉजिट करो, उतना ही डिपॉजिट करो जितना कि आपके जीरो होने पर कोई दिक्कत ना हो, दोबारा फिर कर सको। एक बार में बड़ी रकम मत जमा करो, क्योंकि बड़ी रकम जब जमा होती है तो डर हावी होता है कि बड़ी रकम है कहीं खत्म ना हो जाए। दूसरा ये भी होता है कि बड़ी रकम है, ओवर कॉन्फिडेंस में उंगली भी बहुत जल्दी जल्दी चलती है, बेट भी बड़ी हो जाती है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि हमेशा छोटे अमाउंट से से खेला करो। छोटे अमाउंट का आपके ऊपर डर हावी नहीं होता। अरे मालूम है कि यार बहुत ज्यादा होगा तो जीरो ही तो होगा ना, कोई नहीं देख लेंगे। कंपाउंडिंग जैसी कोई चीज नहीं होती, बड़े पैसे से छोटा पैसा कुछ नहीं बनता है जुए के अंदर। जितने भी लोगों को लगता है ना बड़ा पैसा होगा तो फिर हम छोटा पैसा बना लेंगे, हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे, सब एंड में बर्बाद होते हैं। सर मुझे कोई सॉल्यूशन दो, मेरे सर पे भी चार लाख का कर्जा है और मेरे पास कुछ नहीं बचा। अब आप एक बात बताओ, जब आपके पास कुछ भी नहीं बचा तो जुए का ख्याल तो अपने दिमाग से निकाल दो, क्योंकि जुए के लिए फिर पैसा चाहिए, है ना, तो जुए को निकाल दो। और अगर मान लो पैसा होता भी थोड़ा बहुत या कहीं से इंतजाम भी कर लो, तो जुए में फिर वही होगा कि चार लाख गया है तो मान लो चालीस हजार लाओगे कहीं से तो चालीस हजार भी जा सकता है। तो इसको तो अपने दिमाग से एकदम निकाल दो। अब एक दो दिन रुको तो सही, कोई दो दिन में थोड़ी मरने वाले हो, दो दिन शांत होकर बैठो तो सही, आपका दिमाग आपको सॉल्यूशन देगा। हम लोग क्या करते हैं, भाग रहे होते वो मेरा पैसा चले गया, पैसा चले गया, अब क्या करें, अब क्या करें, रात को कैसे सोऊंगा, सुबह कैसे उठूंगा, लोगों को क्या बोलूंगा, ये हो गया वो हो गया, पैनिक करते रहो। पैनिक करने से कुछ नहीं होने वाला। जो आप, आप एक शर्त पे पैनिक कर लो, अगर आपके पैनिक करने से, आपके बार बार शोर मचाने से, अपने आप को कोसने से अगर आपका परिस्थिति सुधर सकती तो इससे सुधरेगी नहीं और बिगड़ेगी, बल्कि परेशानियां जो है वो और बढ़ेंगी, डिप्रेशन पे पहुंचोगे। कुछ नहीं करना है, दो दिन का रेस्ट तो लो, भूल जाओ क्या हुआ क्या नहीं हुआ, दो जो भी देखेंगे, जो भी रोऊंगा कूड़ूंगा, अपने आप को गाली दूंगा, पछताऊंगा, दो दिन बात कर लेना, दो दिन शांत बैठो तो सही, अब देखो आपका दिमाग आपको असर देगा। कंपाउंडिंग लोगों को इतना बर्बाद कर देगी ना इस लाइन के अंदर। कंपाउंडिंग एक बहुत बड़ा ट्रैप है और मुझे नहीं मालूम जो भी लोग इसको कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, या, या जो लोग इसमें फंस रहे हैं वो क्यों फंस रहे हैं, वो क्यों फंस रहे हैं। बार बार वो एक आदमी या दो आदमी के उदाहरण देते हैं। मैं कहता हूँ अगर वो सच में, मैं, मैं आपको बोलूं कि यार मैं, मैंने जी casino से अपना घर चलाया कोविड के दौरान, तो सोचो हिंदुस्तान में एक करोड़ लोग जुआ खेलते होंगे, तो क्या एक करोड़ लोगों ने casino से अपना घर चलाया होगा? नहीं ना। तो मैं, मैंने चलाया, इसका मतलब थोड़ी कि आप भी चला लोगे। किसी एक आदमी ने एक लाख से दस लाख बनाया, उसको देख करके सौ लोग उसके पीछे लग गए, वो सौ लोगों का क्या हाल हुआ वो तो पूछ लो। मुझे लोग बोलते नहीं नहीं आप कंपाउंडिंग को गलत बोलते हो, फलाने ने तो इतना सबूत दिया वो दिया। मैंने कहा मैं कह रहा हूँ उसने बिल्कुल सही किया, वो आदमी झूठ ही नहीं बोल रहा है, पर आपने क्या कमाया, आपने क्या कमाया?
मेरा दस हजार रुपया भी अगर मेरा होता है ना, मतलब जब मैं लेके casino में रखता हूँ या मैं आईडी में होते मेरे, तो मेरे दिमाग पे गंभीरता होती है, पैसा है वो मेरा। मैं, मुझे लोग बताते कहते यार वो लाखों की बेट लगाते उनके चेहरे पर कोई शिकन नहीं होती, बेट चली जाए आ जाए तो सोचो एक अमीर आदमी का भी सौ का नोट गिरता है ना तो वो भी उठाता है। ये कौन, कौन सा पैसा है जो लाखों की बेट लगाने के बाद भी उनको डर नहीं लगता, चली जाती तो। It's not real money. मुझे लोगों ने बोला कि हमें आपकी गेम देखनी है खेल करके, आप मतलब आप कैसे खेलते हो। मैंने कहा भाई मैं एक छोटा सा प्लेयर हूँ, हिट एंड रन स्ट्रेटेजी पे चलता हूँ, छोटा छोटा हिट करता हूँ और भाग जाता हूँ। एक का वन इच इंटू टू, एक का तीन करने में विश्वास रखता हूँ, तीन हो जाए ठीक है, ढाई हो जाए, दो हो जाए, डेढ़ हो जाए, जहां बचता है वहां बचा लेता हूँ, तीन हो जाए ये मेरा होता है कि तीन तक आसपास हो जाए, कोई ग्राउंड फिगर के चक्कर में नहीं पड़ता कि इतना तो हो ही जाए, पांच पार हो जाए, चार पार हो जाए, कभी नहीं पड़ता। तो लोगों ने बोला यार ये बातें आप बोलते हो हमें खेल के दिखाओ। मैं तीन हजार या पांच हजार से ज्यादा जमा नहीं कर पाया, असली पैसा है बॉस। अभी वो इतनी प्लेटफॉर्म मेरे को बोलते हैं कि आप बोलो हम कितना पैसा आईडी में डाल दें, उतना पैसा हम डाल देंगे, आप विड्रॉल नहीं कर सकते, बस आप खेल के दिखाओ लोगों को। जब मुझे मालूम है कि भी मेरा, मेरा पैसा जीरो ही नहीं होना, मतलब मेरा, मेरे को जेब से कुछ देना नहीं, मैं तो बनाता रहूंगा वीडियो, पर मेरा अपना पैसा ना तीन हजार पांच हजार से ज्यादा डालता नहीं हूं मैं। सर gambling से मनी प्रॉब्लम ज्यादा है, ई ईएमआई नहीं भरी जा रही, क्या करें इस मुसीबत में। देखो ये पता नहीं कौन सी किताब में पढ़ा या किसने आपको कह दिया कि जुए में जीत करके आप अपने घर के खर्चे चला लोगे, ईएमआई भर दोगे, इससे तरक्की हासिल कर लोगे। ऐसा नहीं होता है। मुझे, मेरे जैसे लोग मुझे बहुत कम मिले हैं जिन, जिनके अंदर इतना पेशेंस है कि दो सौ रुपए भी विन करके आ गए। सोचो आप, मैं casino जा रहा हूँ, दो सौ रुपए प्लस में आता हूँ, आप लोग बोलोगे पागल है दो सौ रुपए प्लस में आ रहा है। अरे भाई दस हजार रुपए लेकर के गया था, नौ हजार चले गए, फिर एक हजार से वापस नौ हजार वापस आए तो दो सौ रुपए ऊपर होती भाग आया। आप इसको दो सौ रुपए का मुनाफा बोलोगे या बयानवे सौ रुपए का, नौ हजार दो सौ का मुनाफा बोलोगे, बताओ आप। वो नौ हजार जो चले गए थे वो भी तो वापस आए ना। अब मैं जिद पे हट जाऊंगी, नहीं आज तो मैं दस का बीस करके जाऊंगा। अरे होना होता तो पहले ही हो जाता, नौ हजार जाते ही नहीं मेरे। इनकार सोम, जिस दिन से रुकना सीखा है उस दिन से लगातार प्रॉफिट है। gambling में जीतना किसी को भी आता है, रुकना नहीं आता है। तो इसीलिए तो बोलते हैं कि कंपाउंडिंग खतरनाक है। कंपाउंडिंग आपको रोज थोड़ा थोड़ा जिताएगी, एक दिन तो आप रुको, रुकने से रुको, मतलब रुक नहीं पाओगे।
कंपाउंडिंग में क्या है कि आपने जितना पैसा बढ़ाना था पाँच परसेंट चार परसेंट बढ़ाया और रुक जाओ। आप कम से कम सौ दिन रुकोगे तब जाकर के कंपाउंडिंग का रिजल्ट आपको मिलेगा, आप अपने टारगेट को अचीव करोगे, जो भी ड्यूरेशन आपने डिसाइड करी होगी टारगेट के हिसाब से। पर अगर एक भी दिन आप रुकना भूल गए या किसी गलती की वजह से रुक नहीं पाए, आपके खोपड़ी पर शैतान नाचा, उस दिन आपका सारा पैसा चले जाएगा। जाहिद हसन कह रहे हैं how are you? I am fine as usual, fit and fine. मैंने टेलीग्राम पर अपने लोगों ने बोला मैं आपका गेम खेलने का तरीका देखना, मैंने तीन चार वीडियो डाले, तीन तीन हजार डाले, वो करके दिखा दिया, मतलब उसमें वो दिखा दिया, पाँच हजार भी डाल के दिखाया मैंने। तो मैंने सीधा, मैंने कभी तीन का तीस करने की दावा ही नहीं किया। मैं तो बहुत सेफ और बहुत सिक्योर गेम खेलता हूँ, आउटर बेट मैं नहीं खेलता, और अब मैं gambling करता ही नहीं हूँ। वो दिन हवा हो गए जब मैं जुआ खेला करता था। कल भी मैं फैमिली के साथ पंजिम गया, नहीं तो अक्सर मैं जब आता हूँ बाहर से, कभी India आता हूँ एक दो महीने बाद, तो मैं सबसे पहले casino जाता हूँ फैमिली के साथ। कल हम लोग पंजिम में गए, हमने डिनर किया, हम वापस आ गए, पर मैं casino नहीं गया, जबकि मेरी कसिनोज में एंट्री भी फ्री है। deltin रॉयल में तो मेरी प्लस वन एंट्री फ्री है, मेरी और मेरी वाइफ की कोई एंट्री नहीं लगेगी अगर हम दोनों जाते हैं तो, कार्ड बना हुआ है। एस बी सोजिब, मैं ऑनलाइन में हज़ार से चार हज़ार करके विड्रॉल दे नहीं पाया। बॉस विड्रॉल बहुत जरूरी है। जैसे आपका एक हज़ार ढाई हज़ार हुआ, आप हज़ार निकाल लो ना, तो कम से कम जीरो भी हो गए तो आप ये कहोगे मेरी लागत तो वापस आई। अपनी लागत की रक्षा करनी है, प्रिंसिपल अमाउंट को आपको डिफेंड, डिफेंस, डिफेंसिंग मोड में खेलना है, डिफेंड करना है अपने प्रिंसिपल अमाउंट को। जो भी पंगे लेने, ऊट पटांग पहनने, प्रॉफिट में लेना है। और जैसे जैसे टारगेट डबल को पार करता रहे, अपना प्रिंसिपल तो निकालते रहो ना, नहीं तो एंड में बचेगा क्या, जीरो हो जाओगे, फायदा क्या होगा। सत्येंद्र सिंह कह रहे हैं जहां लड़ाई होती है वहां प्यार होता है, आप अपना कीमती समय निकाल कर लाइव आते हो, हम कितने खुश नसीब हैं। बॉस मेरी कोशिश क्या रहती है, मैंने कई बार बताया कि मेरा ना लाइव आने का मकसद क्या है कि आज की डेट में ना लोगों के पास में कोई ऐसा बंदा नहीं है जिससे वो अपने मन की बात एकदम खुल के बोल सके, और गैम्बलर्स के पास तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अगर जीत जाओगे तो भी किसी को नहीं बोल सकते जुए में जीते, हार गए तो किसके कंधे पे सिर रख के रहोगे। तो कोई तो एक ऐसी जगह हो जहां पर आप सवाल जवाब कर सको, कोई आदमी आपकी बात सुन सके और आप उसको लाइव देख सकते हो कि हाँ कोई आर्टिफिशियल नहीं, कोई ड्रामा नहीं, सीधा हमारे सवाल को पढ़ रहा है और हमें जवाब दे रहा है। यही मकसद है कि मैं पिछले एक डेढ़ साल से लाइव आ रहा हूँ। दो साल हो गए मुझे लगभग travel and knowledge पर हर शनिवार रात दस बजे लाइव आता हूँ, तीन तीन घंटे लाइव होता हूँ, कंटिन्यू एक एक सवाल का जवाब देता हूँ। आज भी लाइव खत्म करूंगा, एक एक सवाल का जवाब दे करके बंद करूंगा, चाहे दो घंटे लगे, डेढ़ घंटा लगे, तीन घंटे लगे। पिछला लाइव भी मेरा तीन घंटे का था।
और इसमें कोई नेगेटिव कमेंट आता है तो मैं वो भी पढ़ता हूँ कि हाँ भाई देखो ये आदमी की ये राय है। कोई लिखता है कि अरे आप तो फ्रॉड हो, तो मैं पढ़ता हूँ कि हाँ भाई इसने मुझे फ्रॉड बोला है, किस बिना पे बोला, फिर मैं उससे पूछता हूँ। ऐसा नहीं कि सिर्फ अपनी तारीफ वाले कमेंट उठा लिए। मंगल सिंह, मैं आज एमपीएल रम्मी में 2000 लॉस हूँ। सर मैं आपका फैन हो गया, राजा दास बोल रहे हैं, सर मैं आपका फैन हो गया, आपकी बातें बहुत अच्छी हैं सर, आप इसी तरह वीडियो बनाते रहो। बॉस मैं कोशिश करता रहूंगा। लगभग लगभग अप्रोक्सीमेटली 250 भी पार हो चुके जिन लोगों ने पिछले 1.5 साल के अंदर मुझे ये बोला है कि हमने आपकी वजह से जुआ छोड़ दिया है। हो सकता है उसमें से कुछ थोड़े बहुत वापस भी आ गए हो, मुझे नहीं मालूम, पर ये वो लोग हैं। अब तो मैं गिनता भी नहीं कि अंदाजा है। तो पहले शुरू शुरू में होता था कि यार इतने लोगों ने बोला, इतने लोगों ने बोला, अब कहाँ तक आप काउंट करोगे। लोग बोलते हैं सामने से कि आपके, कई लोग बोलते हैं कि आपकी वजह से हमने ऑनलाइन खेलना बंद कर दिया है, या अब हम बहुत कम खेलते हैं। जैसे मैं बोलता हूँ कि जुए में को जितना लगातार खेलोगे उतना बर्बाद होगे, उतना हारोगे, जितना कम खेलोगे जुआ आपकी औकात में रहेगा। लोग रोज खेलते हैं, रोज, अरे रोज तो नौकरी नहीं कर सकता आदमी, उसको भी संडे सैटरडे छुट्टी चाहिए होती है। राकेश कमाकर, casino में कितना पैसा ले जाते जी आप? अब मैं बहुत कम जाता हूँ, अभी तो मैं पिछले 3-4 महीने से गया नहीं, क्योंकि 2 महीने तो मैं दुबई में ही था। अभी आए हुए भी मुझे ये 16 तारीख को 1 महीना हो जाएगा, तो अभी तो मैं गया नहीं 3 महीने साढ़े तीन महीने, उससे पहले भी 1-1.5 महीने पहले गया था। तो पहले मैं जब शुरुआत में लेके जाता था 3,000, 5,000, 10,000, जब कोविड के बाद जब खुले थे तब इतने ही पैसे होते थे। अभी मैं फिर जब बीच में अब हम जाते हैं मनोरंजन के लिए कि मतलब फैमिली के साथ चले गए, अब तो बच्चे भी साथ जाते हैं, खा लिया पी लिया, लाइव म्यूजिक देख लिया, आ गए। तो कभी मैं 50,000 ले जाता हूँ, कभी 1 लाख ले जाता हूँ, कभी 10,000 या 20,000 भी ले जाता हूँ, ऐसा कोई फिक्स नहीं है। पर अब मेरा ना जाने का मन नहीं करता। मैंने बताया ना, कल हम पंजिम गए, मोस्टली मैं casino ही जाता हूँ, पर इस बार पता नहीं क्या मन किया, दोस्त को casino बुलाता था, एक फ्रेंड है उनको मैंने, हमने बोला चलो मिलते हैं, मिले, एक होटल में गए, खाना वाना खाया, डिनर किया, वापस आ गए। अब वो चीज़ समझ में आ गई कि यार ठीक है। अब मेरा पहले क्या होता था, मैं ये भी बोलता था यार मैं कंटेंट के लिए जा रहा हूँ कि मतलब नए लोगों से मिलूंगा। अब मेरा मन नहीं कर रहा, और मेरा सिंपल सा मेरा एक ही लाइफ का फंडा है, जो मेरा मन नहीं करता है ना वो मैं नहीं करूंगा, चाहे मुझे उसके लिए जितना मर्जी पैसा मिल रहा हो। मुझे मालूम है मैं casino जाऊंगा तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट करके ही लाऊंगा, पर अब मुझे जरूरत नहीं है, मेरे, मेरे खर्चे बड़े आराम से निकल जाते हैं। अब खर्चे आराम से निकल जाते हैं, फिर भी मैं क्यों जाऊं पंगे लेने। ये मोहित आए हैं, और जी casino के बादशाहों क्या हाल है जनाब, छुड़वा दो बच्चों को जुए की लत।
तो ये मजे लेके क्यों पूछ रहे हो? अगर आपको बच्चों की इतनी चिंता है तो इस बात को तो गंभीरता से भी कह सकते थे, आपने तो मजे लेते हुए पूछा। अब मुझे नहीं मालूम ये जो मोहित है ये दस पंद्रह साल, पंद्रह साल, बीस साल का कोई लड़का भी हो सकता है, पचास साल का भी कोई हो सकता है, चालीस साल का भी हो सकता है, पर बात की गंभीरता खत्म कर दी आपने। और जी casino के बादशाहों क्या हाल चाल है जनाब, छुड़वा दो बच्चों के जुए की लत। कोशिश कर रहे हैं पर ये गंभीर है, सेंसिटिव पॉइंट है, इसमें मजे नहीं लिए जा सकते। किसी का घर बर्बाद हो रहा है, किसी की, की ज़िंदगी बर्बाद हो रही है, किसी की फीस चली गई, किसी का कुछ हो गया। पढ़ो आप जरा कमेंट, ये सारे कमेंट पढ़ो एक बार और फिर आप देखो मजे लेने का मन करेगा क्या आपका? ये जिंदा लोग हैं जो कमेंट लिख रहे हैं ना, जिंदा लोग हैं, ये सच में बर्बाद हो चुके हैं, इनके लॉस है, कोई अपने घर में नहीं बता सकता है, किसी ने कोई फैक्ट्री का पैसा खर्च कर दिया, किसी ने घर का पैसा खर्च कर दिया, कोई अपनी सैलरी हार गया। हम इनसे मजे नहीं ले सकते, नहीं तो जिंदगी जब हमसे मजे लेने पे आएगी ना तो फिर ऐसा लगता है मैं जिंदगी में दस साल पीछे चले गया हूँ। देखो सुजीत शर्मा मैथ्स, अगर आपको लगता है कि आप दस साल पीछे चले गए तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि फिर आप आगे भी आ सकते हो। अगर आप ये बोलते ना कि मुझे लग रहा है सब कुछ खत्म हो गया, तो मैं कहता यार आप तो पूरी तरह निराशावादी हो गए हो, पैसिमिस्टिक हो गए हो। पर आप ये कह रहे हो कि मैं दस साल पीछे हो गया हूँ तो कोई बात नहीं। आपने देखा होगा क्रिकेट मैच तो देखते होगे, कभी ना कभी देखा होगा, उसमें एक क्रिकेट बैट्समैन होता है जो पचास बॉल पे तीस रन बना के चल रहा होता है, फिर सत्तर बॉल पे उसके चालीस रन होते हैं, फिर उसके अस्सी बॉल के ऊपर पचपन रन होते हैं, फिर आख वो जैसे तैसे रोते पीटते समझ लो एक सौ तीस बॉल पे सेंचुरी पूरी करता है, और उसके बाद वो इतना फास्ट खेलता है कि वो डेढ़ सौ बॉल पे एक सौ पैंतालीस रन पे होता है या डेढ़ सौ बॉल पे एक सौ साठ रन पे होता है, स्ट्राइक रेट बोलते हैं उसको। अगर आप दस साल पीछे गए हो तो टेंशन मत लो। अगर आपको ऐसा फील होता है कि मैं दस साल पीछे आ गया हूँ तो फिर तो आप बेहतर एक्शंस लेके समझदारी के साथ काम करके आप इस दस साल को बहुत वो कर देते हो। मैंने दो हज़ार पाँच में एक पानी का पैकेज ड्रिंकिंग वाटर का बीस लीटर का प्लांट लगाया था दिल्ली में, तो उसमें मैं पच्चीस लाख रुपए लॉस में आ गया था। पच्चीस लाख रुपए मैं लॉस में आ गया था दो साल के अंदर। वो फैक्ट्री चली नहीं, जोश जोश में लगा दी। आप लोग तो जुआ खेल के बर्बाद हो, मैं तो फैक्ट्री लगाई थी। गवर्नमेंट का बीआईएस का लाइसेंस लेके, bureau of Indian standard ISI, बीस लीटर का पैकेज ड्रिंकिंग वाटर का, उसमें पच्चीस लाख रुपए में लॉस में आ गया। मैंने अपने घर के पांच लाख रुपए के होम लोन को लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी कर लिया, तेरह लाख छियासठ हजार का बना दिया। मुझे लगा, लोगों ने बोला अब तो तेरा घर बिकेगा ही बिकेगा, घर बेच दे और बीस हजार रुपए की ईएमआई कहाँ से भरेगा हर महीने। मेरी दो साल के अंदर फैक्ट्री बंद हो गई, ईएमआई थी उन्नीस हजार छह सौ बारह रुपए, कहाँ से भरता। मुझे लगा सब खत्म हो गया। पर एक ऐसी किसी अनजान आदमी ने ऐसी कोई बात बोली और वहां से वो हिंट मिला और उसके बाद मैंने बहुत बेहतर काम किया। और जो लोन दो हज़ार उन्नीस में खत्म होना था, मैंने दो हज़ार चौदह में पाँच साल पहले वो लोन को खत्म किया। आज भी दिल्ली में वो मेरा flat free of free hold है, उसकी रजिस्ट्री मेरे पास है।
तो उम्मीद नहीं हारनी चाहिए। अगर 10 साल पीछे गए हो ना तो आप इतना फास्ट काम कर सकते हो कि आप कहोगे कि यार अच्छा हुआ मैं 10 साल पीछे गया था, नहीं तो इतने सबक नहीं सीखता। अब वो फैक्ट्री का फ्लॉप होना मेरे लिए फायदेमंद हो गया ना, क्योंकि अगर फैक्ट्री फ्लॉप नहीं होती और सही चलती तो मेरा लोन तो 2019 में उतरता और मैं आज भी वही पैकेज ड्रिंकिंग वाटर 20 लीटर के जार सप्लाई कर रहा होता कहीं। Gautam Dani, hi sir, I am big fan of you. आपकी बात, आप जो भी बात करते हो एक एकदम समझने लायक होती है। शुक्रिया समझने के लिए, क्योंकि मेरी बातें अक्सर ज़्यादातर लोगों को समझ में नहीं आती है। मोहम्मद असद, हेलो सर, मैं असद पाकिस्तान से, मैं आपका फ़ैन हो गया हूँ, कुछ दिन से मैं आपकी वीडियो देखता रहता हूँ। चलो बहुत अच्छी बात है, पर फ़ैन हो गए वो सब तो अपनी जगह है, पर जिस वजह से हम मिले हैं, मतलब casino वाले चैनल की वजह से, ये बहुत सेंसिटिव जोन है, तो कोशिश करना कि इसको औकात में रखो, जुए को नियंत्रण में रखो और धीरे धीरे इससे निकल जाओ। और जिस दिन औकात में रखना आ गया ना, जिस दिन जुआ जुए को उसकी औकात में रख देगा, जुआ आपके ऊपर हावी ना हो, तो फिर तो निकलने की भी जरूरत नहीं है। अब जैसे मैं goa में रहता हूँ, यहाँ पर कितने सारे casino हैं आसपास, बहुत कई तो नए खुल गए हैं पिछले एक साल के अंदर, पर और मेरी एंट्री भी फ्री है, मेरे पास पैसे भी हैं खेलने के लिए, पर मैं नहीं जाता, क्योंकि मैं तब जाता था जब मुझे जरूरत थी घर चलाने के लिए। आज मुझे जरूरत नहीं, मैं क्यों जाऊं? मतलब जुए को अपने कंट्रोल में, अपने पंजे से बाहर मत जाने दो। और कोई भी चीज को, जिस कोई भी चीज हो, चाहे वो रिश्ता हो, कोई मेटलिस्टिक चीज हो, अगर आपने उसको औकात में रखा है वो आपका बाल भी बांका नहीं कर सकती। कोई व्यक्ति हो, कोई रिश्ता हो या कोई लत हो। Rakesh, good evening sir, pattern video बनाइए प्लीज। हाँ मैं अभी दो तीन दिन में बनाऊंगा पैटर्न वीडियो, मतलब जितने भी मुझे पैटर्न पता है उनके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा। पैटर्न उससे ज़्यादा भी होते हैं, अगर जितने पैटर्न बन सकते हैं सारे मुझे पता हो तो अब तक तो मैं अरबपति होता। हाँ, पर मुझे जितने पता है मैं उसके ऊपर जरूर बनाऊंगा। S and M sir, roulette में जिस दिन नहीं आने का है कुछ भी ट्राई कर लो, नहीं आता है पूरा राइट, इसलिए आपका बात सुनने में अच्छा लगता है। ये बात बिल्कुल सही है, इन्होंने बहुत काम की बात बोली है एस एन एम ने। इन्होंने कहा कि जिस दिन नहीं आना होता है ना उस दिन कुछ भी कर लो नहीं होता है। ये बात सौ फीसदी सही है, मैं भी इस बात को मानता हूँ। इसीलिए मैं हमेशा मैंने बोलता हूँ कि पहले एक छोटे से अमाउंट से ट्राई करो, हवा का रुख पहचानो। अगर छोटी छोटी बेट चली गई तो समझ लेना कि आज अपना दिन नहीं है, तो जो बच गया है वही लेकर के सब्र कर लो, कल फिर ट्राई करेंगे, कल देखेंगे। क्योंकि जिस दिन नहीं आना है, जिस दिन आप आप एक लाख रुपए डाल दो, आप सोचो कि मैं पांच हजार बढ़ा करके बंद कर दूंगा, आपका एक लाख एक रुपया नहीं होगा, नीचे ही रहेगा। पांच बेट जाएगी तीन आएगी, पांच बेट जाएगी तीन आएगी, पर नीचे ही रहेगा अमाउंट, एक लाख से ऊपर नहीं जाएगा। उस दिन क्या कर लेगा आपका कंपाउंडिंग बता दो मुझे। तो इसमें पंगा ये है, तो इसका इस, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि gambling में कोई भी गेम हो, उन सबका एक पैटर्न होता है, एक रिजल्ट का पैटर्न होता है। हमारा दिमाग भी खेल खेल करके एक पैटर्न बनाता है, कई पैटर्न हमारा दिमाग बनाएगा, उसके भी कई पैटर्न है। जिस दिन वो वो वाले पैटर्न मार रहा है जो हमारे पैटर्न नहीं है, उस दिन आप, आप तो अपने पैटर्न के हिसाब से चलोगे ना कि ये, ये रिजल्ट आएगा तो मैं ये करूंगा, ये रिजल्ट आएगा तो मैं ये करूंगा। मान लो आपको जितने भी रिजल्ट आने पर आपको क्या करना है वो पता है, पर वो कोई ऐसा रिजल्ट दे रहा है जिसके बारे में आपको पता नहीं, उस दिन आप कुछ भी कर लो आपका पैसा एक रुपया भी नहीं बढ़ेगा। उस दिन ये जितने भी बड़े पैसे से छोटा पैसा बनवा रहे कंपाउंड वाले सब भाग जाएंगे। ये इनके साथ भी होता है। Rakesh Mehta good evening. Bajrang Lal Chauhan sir, हम क्या रोज casino से 500 या 1000 रुपए कमा सकते हैं क्या? बजरंग लाल चौहान, हलवा है, हलवा है क्या जो बट रहा है कि आप रोज चले गए गुरुद्वारे में और वो गुरुद्वारे में प्रसाद के रूप में हलवा बटता है और आपको रोज मिल जाएगा? आप क्या, आप ठंडे दिमाग से सोचो, एक लाखों रुपया लगा करके एक प्लेटफॉर्म बनता है, करोड़ों रुपया उसके प्रमोशन पे लगता है, यूट्यूबर्स को, यूट्यूबर्स को हायर किया जाता है, उनको लाखों रुपया दिया जाता है, इसलिए कि कहीं पे कोई बजरंग लाल चौहान बोलेगा कि यार मैं पाँच सौ हजार रुपये रोज कमा सकता हूँ क्या, और आप गए और अपना पाँच सौ हजार रुपये कमाए, फिर तो हिंदुस्तान की बेरोजगारी की समस्या खत्म, फिर तो इक्यासी करोड़ लोगों को फोकट में खाना और राशन देने की जरूरत क्या है, फिर सबको ही एक एक प्लेयर आईडी बना के दे दो प्लेटफॉर्म पे। नीति आयोग को बंद करते हैं, गवर्नमेंट को सलाह देते हैं कि भैया आप जुए के अड्डे ही खोल दो। ऐसा नहीं होता है। रोज रोज बट रहा है क्या? मेरा खुद मैं तेरह दिन या सत्रह दिन से ज्यादा कभी लगातार नहीं जीत पाया। अपने आप को इतना बड़ा डेढ़ शाना बन रहा हूँ, यहाँ पर बैठ करके भाषणबाजी कर रहा हूँ, मैं खुद सत्रह दिन या सत्रह दिन है जहां तक मेरे को याद है, सोलह दिन, सत्रहवें दिन माइनस हो गया था, सोलह दिन से ज्यादा मैं नहीं लगातार जीत पाया इतना सेफ खेलने का। और सोलह दिन भी लगातार प्लस नहीं आया हूँ, सोलह दिन में भी किसी दिन तो दो सौ पांच सौ रुपए भी प्लस आया, क्योंकि उस दिन मालूम पड़े नाइन्टी परसेंट रकम जा चुकी थी। पर जितना पेशेंस मुझ में है, मेरी जगह कोई और होता वो ऑल इन कर देता। नब्बे परसेंट जब आपका पैसा जाता है ना तो आप दस परसेंट उठा करके ठोक देते हो एक ही बार में कि यार आज तो देखते आर या पार। मैं उस दस परसेंट के भी दस टुकड़े करके दस बेट लगाता हूँ, फिर छोटे छोटे बेट से रिकवरी करता हूँ। एक बार पचास हजार रुपये लेके गया था मैं और मेरी वाइफ गए थे नियो मजेस्टिक पैराडाइज casino में, पोरवरीम के अंदर है लैंड casino. पचास हजार में से अड़तालीस हजार रुपये हमारे तीन घंटे के अंदर चले गए। मेरा खुद का नियम है कि दो तीन घंटे से ज्यादा कभी नहीं प्ले करना चाहिए। तीन घंटे के अंदर अड़तालीस हजार रुपये चले गए, सिर्फ दो हजार रुपये बचे रहे हमारे पास। आठ घंटे लगे, सुबह चार बजे हम लोग घर आए, चार साढ़े चार बजे घर आए, कितने पंद्रह सौ रुपये प्लस करके। आप कहोगे यार पूरी रात बारह तेरह घंटा लगाने के बाद में आपने पंद्रह सौ रुपये प्लस किया, नहीं पंद्रह सौ नहीं था वो प्लस, वो जो अड़तालीस हजार चले गया था वो भी तो वापस लाया ना।
अब मैं पंद्रह सौ को देखूँगा तो मैं और खेलता, आँखों में नींद भरी हुई थी, थकावट हो चुकी थी, दिमाग की क्षमता होती है। और कैसे हमने उस दिन रणनीति बनाई, दो दो तीन तीन हजार रुपए बढ़ा बढ़ा के विड्रॉल करते थे उन्होंने के, और मैं क्यों माइनस हुआ, उन्होंने एक स्ट्रेटेजी बना दी थी, उन्होंने casino ने एक रूल चेंज किया था कि अब आप कोई भी विड्रॉल करोगे तो मिनिमम पांच हजार का विड्रॉल होगा। अब मान लो मैंने जैसे डाले तीन हजार रुपये, वो तीन हजार रुपये मेरे छह हजार हो गए या सात हजार हो गए। मैंने उसको बोला, बुलाता था, मैं बोलता था तीन निकाल दे इसमें से ताकि मेरा तो आ जाए। अब उन्होंने बोला कि पांच निकलेंगे कम से कम, नहीं तो सारे निकलेंगे। इस चक्कर में मैं सोचता था कि अरे थोड़ा और बढ़ाते, पांच होने पर निकालेंगे, वो कभी पांच हुए नहीं, वो जीरो होते चले गए। उस दिन में अड़तालीस हजार माइनस हो गया। फिर हमने तरीका अपनाया कि हम दोनों अलग अलग मशीन पे प्ले करते थे, और जहां पर मैं बढ़ा देता था तीन चार हजार रुपये, मैं इसको बोलता था कि अभी पूरे पैसे निकाल ले और फिर वापस इसमें तीन हजार डाल दे, मैं इसकी वाली सीट पर आकर के प्ले करने। ऐसे करते करते रात भर ऐसे ही बंदरों की तरह छलांगे मारते मारते हमने अपना पैसा वापस लेके आए। पर इतना पेशेंस भी तो चाहिए। Sujeet Sharma maths full track online, इंसान फंसता ही फंसता है, अपना सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। राहुल खजूरिया सर, अगर हम Roulette में दो कॉलम सिलेक्ट कर दें और ऑटो बेट कर दें पच्चीस टन, क्या हम प्रॉफिट में रहेंगे या लॉस में? बॉस ये सबसे आसान दिखने वाली सबसे खतरनाक स्ट्रेटेजी है, सबसे खतरनाक स्ट्रेटेजी है। आप ध्यान से समझो, Roulette में कितने नंबर होते हैं, सैंतीस नंबर होते हैं, ठीक है, सैंतीस नंबर होते हैं जीरो को मिला करके। सैंतीस नंबर में हम जितने नंबर छोड़ते हैं, मतलब जित, जितने भी नंबरों पे आपने चिप लगाई, कवर किया, जितने नंबर छोड़ दिए उसी का तो प्रॉफिट आपको मिलता है। जैसे आपने सैंतीस नंबर में से मान लो बीस नंबर पर चिप लगाई, तो जो सत्रह नंबर छोड़े आपका पे आउट तो सत्रह नंबर का ही प्रॉफिट आएगा ना। अगर बीस में से किसी एक पर आ गई तो वो सत्रह नंबर के तो प्रॉफिट देंगे, बाकी के बीस में से उन्नीस चिप तो उनके पास चली जाएगी। आप क्या कह रहे हो, आप ये कह रहे हो सैंतीस में से मैं चौबीस नंबर कवर करके चलूंगा और ऑटो बेट सिलेक्ट कर देता हूँ पच्चीस बार में, तो पच्चीस बार में ज्यादातर तो वो दो कॉलम आएंगे। बॉस इसमें आप दस में से नौ बार प्लस रहोगे। आप मेरी बात को ध्यान से समझना इस आंसर को। अगर आप Roulette के अंदर ज्यादा नंबर कवर करते हो तो आप ज्यादा बार प्लस रहते हो, पर जब वो ऐसे नंबर देने शुरू करेगा जिस पर आपकी चिप नहीं होगी और लगातार कई बार देगा, आपका ज्यादा अमाउंट जाएगा। मतलब मान लो कि तीन बार आपका डजन आया, आपने दो डजन सिलेक्ट किए, दो कॉलम सिलेक्ट किए, डजन कहो या कॉलम कहो, कॉलम मान लेते हैं आपने कॉलम लिखा है तो कॉलम आपने दो सिलेक्ट किए, तीन बार आपके कॉलम आए और एक बार आपका कॉलम नहीं आया, तो आप जब तीन बार जीतोगे तो आपको तीन कॉलम का पैसा प्रॉफिट में आएगा, और आप जब एक बार भी नहीं जीतोगे तो आपके दो कॉलम का पैसा चले जाएगा। आप खुद सोचोगे ये तरीका ही नहीं है।
अगर ऐसा होता तो फिर तो बहुत आसान था। इसका खेलने का एक ही तरीका होता है, अगर इस तरीके से खेलना वो उसके लिए फिर बहुत बड़ा अमाउंट चाहिए होता है और एक या दो बैट, दो बैट से ज्यादा नहीं खेलना होता। पर यहाँ तो कीड़ा होता है, कम से कम जीत भी गए तो भी कीड़ा उछलता है कि यार अभी तो मन भरा नहीं, फिर मन तो तभी भरेगा जब पूरा पैसा चले जाएगा। ऐसा नहीं है, आप अपने अं-, अपनी स्किल को डेवलप करो और वो कॉलम प्रिडिक्ट करो जो कॉलम आ सकता है। जैसे रेड कलर का फ्लो चल रहा है और आप कॉलम खेलना चाहते हो तो आपको मालूम है सबसे ऊपर वाले कॉलम में सबसे ज्यादा रेड नंबर आते हैं। पर ऐसा नहीं है कि ऐसा ही होगा, कितनी बार चार रेड कलर आएंगे और चारों कौन से होंगे, आपका होगा पांच, चौदह, तेईस, बत्तीस। रेड का फ्लो चल रहा है, लोग उन्होंने जाके लगा दिया ऊपर वाला कॉलम के ऊपर वाले कॉलम में सबसे ज्यादा रेड नंबर है, वो मार रहा है पांच, तेईस, चौदह, बत्तीस, चार ही रेड नंबर आते हैं बीच वाले कॉलम में और चारों ही वो बीच के देगा, तब क्या करोगे? तो ये सब तरीके एक्सपीरियंस से आते हैं, पर ये तरीका नहीं कि ज्यादा नंबर कवर कर लो हम तो जीतेंगे जीतेंगे, इतना आसान थोड़ी है, ऐसे होता नहीं है। मंगल सिंह हेलो सर, मैं स्टूडेंट हूँ, एसएससी का की तैयारी कर रहा हूँ, एमपीएल में बीस हजार हार के माइंड टेंशन होते जा रहा है, रिकवरी करूँ कि एमपीएल ऐप डिलीट करूँ, हेल्प। मंगल सिंह, आप एसएससी टेंथ को बोलते हैं ना, क्योंकि मैं तो नाइन्थ पास हूँ तो मुझे नहीं मालूम, एसएससी शायद टेंथ को बोलते होंगे, है ना। तो दसवीं क्लास में बच्चा मेरे ख्याल से सोलह साल का होता होगा शायद, सोलह या सत्रह साल का। आप खुद सोचो कि आप बीस हजार रुपए के लॉस कर चुके हो, अब आप सोच रहे हो कि मैं इसको रिकवर करूं। रिकवर मान लो, मैं कह रहा हूं कि मान लेते हैं कि उम्मीद है कि रिकवरी हो जाती है, पर उसके चक्कर में भी आपको प्ले करना पड़ेगा, प्ले करना पड़ेगा, आप इसको खेलोगे और रिकवरी आपके बीस हजार वापस आ जाते हैं। जब आपके बीस हजार रुपए आपके पास वापस आ जाएंगे एज ए स्टूडेंट, इस एज में आपके बीस हजार रुपए वापस आ गए, तो आपका दिमाग क्या बोलेगा, किसी का भी दिमाग क्या बोलेगा, मैं ही हूं आपकी जगह, वो बोलेगा यार तुझे तो खेलना आ गया, तेरा तो बीस हजार रुपए का लॉस तू वापस ले आया, तू तो डॉन बॉस्को बन गया, तू तो डैन बिल्जेरियन बन गया, तू तो दुनिया का सबसे बड़ा गैम्बलर बन गया, देखो तू तो महान है, तू तो हारा हुआ पैसा वापस ले आया, और खेल और अब प्रॉफिट कमा, अब प्रॉफिट कमा। ये आपका नहीं मेरा भी दिमाग बोलेगा अगर मैं भी आपकी जगह हूं। जुआ हमेशा हार में ही छूटता है, एक बात ध्यान रखो। आपकी छोटी सी उम्र है, ये गोल्डन एज है, इसको बर्बाद मत करो। एमपीएल जो भी, जो भी है वो उसको डिलीट करो, मत खेलो इसको। एक अपना एक्सपीरियंस के तौर पे जिंदगी भर याद रखना कि हाँ यार जुए में दुनिया बोलती है हारते, मैं भी हार गया, मैंने ठीक है खत्म। आप इसमें रिकवरी करने जाओगे, अगर रिकवरी हो गई तो भी आप बर्बाद हो, क्योंकि फिर आपको खेलना पड़ेगा, क्योंकि आपको तो खेलना आ गया। फिर इस बार आप बीस नहीं जाओगे, इस बार आप दो लाख रुपए माइनस हो गए, थोड़े थोड़े करके हो गए, आपको पता भी नहीं चलेगा।
और दूसरा ये कि रिकवरी नहीं हुई, मालूम पड़े बीस हजार का लॉस था वो चालीस का हो गया, तो दोनों ही सूरतों में आपका, तो दोनों ही सूरतों में आप बर्बाद हो जाओगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसको छोड़ो, अपनी पढ़ाई वढ़ाई जो भी आप कर रहे हो उस पर ध्यान दो। ये तरीके शॉर्टकट नहीं है। ये ऐड में आता है जी मैंने जी कल ये खेला, मेरे तो दो लाख रुपए हो गए, मेरे भाई ने आकर के मुझे ये बोला कि ये ऐप डाउनलोड कर लो। वो ऐड चलती ना आजकल ऋतिक रोशन की, ये वो, वो अजीब अजीब से कॉमन फेस वाले लोग आ जाते हैं, जी मैंने तो इससे ये घर का बर्तन खरीद लिया, मैंने तो ये कार खरीद ली। वो सब ड्रामा है, सब बरगलाने का तरीका है। इतना क्लियरली खुल के कोई नहीं बताएगा। मैंने इसमें अपना बहुत लंबा वक्त दिया, बहुत गैम्बलर से बात करी है जिन्होंने दस-दस सालों में करोड़ों रुपया हारे हैं। जब मुझे कोई बोलता है ना कि स्टूडेंट हूं मैं, तो मुझे बहुत ज्यादा तकलीफ होती है, क्योंकि वो एज बहुत, ये गोल्डन एज है, ये दोबारा नहीं मिलने वाली आपको। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एज में पता नहीं आप क्या क्या कर सकते हो। आप लग गए हो जुए में, ये नहीं देगा पैसा, ये पैसा देगा तो ज्यादा लेगा। Stop your gambling sir, please stop करवाओ। कंपाउंडिंग के चक्कर में बहुत इंसान लॉस हो रहे हैं, प्लीज सबका स्टॉप कर। बॉस देखो, मैं इंडिविजुअल, मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ। हर आदमी की अपनी नैतिकता, अपने मॉरल एथिक्स उसके अपने होते हैं। तो मेरे को, मैं कोई दुनिया सुधारने का मैंने ठेका नहीं ले रखा कि कौन आदमी क्या कर रहा है तो मैं उसको पर्टिकुलर जा करके टारगेट करूं। मेरा उससे में कोई दिलचस्पी नहीं है, ना मेरा और उनका लेवल मैच करता है। मैं उन लोगों के चैनल आने से बहुत पहले से मेरा चैनल है और बहुत पहले से मैं ये सब बातें कर रहा हूँ, और इसीलिए लोग आज भी दिल से जुड़े हुए हैं, मेरे घर तक आते हैं goa में मुझसे मिलने। वो उसके कारण ही यही है कि उनको उनको दिख जाता है कि ये क्या बोल रहा है। पैसा वो भी कमा रहे हैं, पैसा मैं भी कमा रहा हूँ। ऐसा थोड़ी कि मैं पैसा नहीं कमा रहा हूँ, ये भाषणबाजी कर रहा हूँ, इस लाइव का मुझे कुछ ना कुछ यूट्यूब भी देगा, किसी ना किसी प्लेटफॉर्म का मैं नाम लूंगा तो उससे भी मैं पैसा लेकर के नाम लूंगा, मैं कोई समाज सेवा थोड़ी कर रहा हूँ। पर वो उनकी इंटीग्रिटी उनकी है, वो अपना काम कर रहे हैं, उनको अपनी तरीके स्ट्रेटेजी जो समझ में आ रही है लोगों को समझा रहे हैं, मैं अपने तरीके से लोगों को समझा रहा हूँ। अब ये गेंद आप लोगों के पाले में कि आपको किसकी बात माननी नहीं माननी है। मैं किसी व्यक्ति के, के, के वो नहीं हूँ, आप लोगों को फैसला करना है। आप लोगों के आगे मैं भी हूँ और मेरे अपोजिट और भी बहुत सारे लोग हैं। अभी तो पिछले एक डेढ़ महीने के अंदर, दो महीने के अंदर कम से कम पचास ऐसे चैनल बने हैं। मतलब आप देखोगे तो वो यंग लड़के जिनको कोई एक्सपीरियंस नहीं है, वो सबने चैनल बना करके मेरे, मेरे ही कंटेंट को उसमें बोला है। मुझे कितने सब्सक्राइबर वो वीडियो भेजते हैं कि देखो सर ये आप ही की बात बोल रहा है, देखो सर ये बिल्कुल आपकी तरह ही बात कर रहा है, ये जो आप बोल रहे हो वही बोल रहा है। और सबके चैनल, किसी का दो महीने पुराना है, किसी के तीन महीने पुराना है, किसी का पांच महीने पुराना है। एक महीने के अंदर तो बहुत सारे चैनल खुल गए। हर कोई वो क्या बोलते हैं casino गुरु बन रहा है।
उनसे पूछो कौन से कसी, कभी casino देखा है जिंदगी में, वो कहेंगे नहीं हमने कभी casino नहीं देखा। मैं 2018 से casino के अंदर, मैं ऑफलाइन ही casino खेल रहा हूँ, जहां पर बहुत सारे लोग होते हैं दुनिया भर में खेले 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 खाए वाले गैम्बलर्स होते हैं, उनके बीच में मैं रहा हूँ। दो दो महीने नेपाल में रहता था, पांच बार मैं नेपाल में दो दो महीने रहा हूँ। goa में मैं शिफ्ट होने से पहले पांच बार मैं goa आया हूँ। साउथ एशिया के तकरीबन तकरीबन ज्यादातर कसिनोज में मैं प्ले कर चुका हूँ। आजकल तो हर कोई अपना यूट्यूब चैनल बना करके और वो बस क्या है कि इसका वीडियो देख लो उसका वीडियो देख लो, वही बात अपने नाम से बोल दो। आबादी इतनी है किसको पता चल रहा है, जो पहली बार उसका वीडियो देखेगा उसको लगेगा देखो यार कितना समझदार लड़का है। उसका एक ही टारगेट है कि किसी तरीके से 25-50 लोगों को अपना प्रोमो कोड यूज करवा दो और उनका वो हारते रहेंगे, उनका कमीशन खाते रहो। उनके पास कोई स्ट्रेटेजी, कोई एग्जाम्पल्स कुछ नहीं है। एक आदमी 2000 से 25 लाख, 1 लाख से 50 लाख, 3 लाख से 10 करोड़ बना रहा है कंपाउंडिंग से। हाँ तो एक आदमी बना रहा है ना। आपके सवाल में देखो उमेश बंसल जी, आपका सवाल कितना बढ़िया है, उसमें आपने खुद ही लिख दिया उसका जवाब। एक आदमी, हम एक आदमी अरबपति बन जाए, इलॉन मस्क बन जाए, तो हमें हमें क्या मतलब है? वो एक इलॉन मस्क से हम सब लोगों की प्रॉब्लम थोड़ी सॉल्व हो रही है। तो आपने खुद ही बिल्कुल सही लिखा है, एक आदमी। तो मैं भी तो ये कह रहा हूँ कि वो एक ही आदमी है, बाकी के लोग उसको आइडियल मान करके अपने आप को बर्बाद कर रहे हैं। Sir black and red serious, यार रेड एंड ब्लैक पे ना ज्यादा प्रॉफिट होता नहीं है, छोटे मोटे प्रॉफिट के लिए तो आउटर बेट ठीक है, पर रेड एंड ब्लैक जो है वो एक तरह का विजिटिंग कार्ड है, ट्रैप है, बहुत आसान दिखता है। लाल या काले में से एक चुन लो तो लोग आते हैं जी हमने तो लाल पे लगा दिया, हमने काले पे लगा दिया, एंड में सब दे दबा देते। वो सिर्फ एक दो बेट के लिए ठीक है कि अगर आपको सिर्फ तीन बेट करनी है समझदारी से करो, तीन बेट आ जाए ठीक है, नहीं है नहीं है, क्योंकि उसमें प्रॉफिट रेशियो ही वन इच इंटू वन का होता है। एक एक रात में पचास साठ हजार हारे हैं सर, इतना फ्रस्ट्रेटेड था कि लगा इतने से कभी लाइटिंग लगेगा। ये जो उम्मीद है ना, ये जो आपने बोला इतने से लाइटिंग लगेगा फिर सारी रात खेलते गया, पहली बात तो आपको मैंने कितनी बार बोला है अपने वीडियोस में कि हमारा दिमाग दो घंटे ढाई घंटे से ज्यादा नहीं किसी भी चीज पे कंसंट्रेट कर सकता। दो घंटे के बाद हमारा दिमाग पजल हो जाता है, इसीलिए जितनी भी मूवीज बनती है वो दो ढाई घंटे के आसपास की बनती है, ज्यादा इससे बड़ी बनेगी आदमी बोर होने लग जाता है। एक्सेप्शन केस अलग है। और आपने देखा होगा कॉलेज में जो लेक्चर होते हैं, जो स्कूल के अंदर भी जो पीरियड चलते हैं हर अलग सब सब्जेक्ट के, आधे घंटे पौने घंटे से ज्यादा के नहीं होते, क्योंकि बच्चे बोर होना फील हो जाएंगे। आप लोग gambling पूरी पूरी रात कर रहे हो, आपका दिमाग कंफ्यूज नहीं होगा क्या? गलतियां रिपीट करेगा वो।
एस एन एम सर आपका गेम टेलीग्राम अपलोड करा सर। हाँ टेलीग्राम पर मैंने तीन चार वीडियो डाले हैं, अब मैं किस तरीके से खेलता हूँ, तीन हजार डिपॉजिट करके वो कहाँ तक पहुंचा, कैसे पहुंचा, पहुंचा कि नहीं पहुंचा, मैं सारा जब मतलब मैं खेलते टाइम जो सोचता हूँ मैंने वो उसमें कमेंट्री करी है। आप लोगों को देखना हो तो देख लेना, आपने शायद देखा ही होगा। सुजीत शर्मा मैथ्स कह रहे हैं मैं मुझे पैसे की अहमियत समझ नहीं पाया मैं आज तक। मैंने अपने चैनल का नाम money is nothing इसीलिए रखा है कि जहां पर आदमी दस दस रुपए के लिए परेशान होता है, एक सब्जी वाले से बहस करता है, करोड़पति का भी सौ का नोट गिर जाए, दस का नोट गिर जाए, उठाता है, है ना, ढूंढता है, नहीं मिले तो सोचो आप वहां पर जुए के अंदर आदमी लाखों रुपया दे रहा है, उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता। एक मिनट, ये मेरी बिल्ली है मिली, इसको बाहर जाना, मैं गेट खोल दो। बिल्ली थी मेरी, उसको बाहर जाना था, मैंने गेट बंद किया हुआ, नहीं तो मेरे डॉग्स परेशान करेंगे। इसीलिए money is nothing, कि जुए के अंदर पैसे की कोई औकात ही नहीं है। Stop your gaming sir कम। अभी दूसरी वाली भी आ गई, अभी एक गई है मिली, अभी ये स्मोकी आ गई। मेरे पास दो बिल्ली है, दो बिल्लियां हैं, तीन कुत्ते हैं, एक मुर्गा है। Stop your gambling sir, compounding हो, टारगेट हो, हंड्रेड परसेंट gambling एक माइंड ट्रैप है, please avoid unnecessary waste of your time plus health plus family, family please understand. Vikas Bansal कह रहे हैं सर मैं क्रिकेट बैटिंग में बहुत जीतता हूँ लेकिन रुक नहीं पाता, मुझे लगता है सर जुए में जीतना कला नहीं है, जीत कर रुकना कला है। तो देखो जुआ ना दो, दो एक चीज नहीं है, एक है ट्रिक, स्ट्रेटजी, स्किल कि मतलब कैसे खेलना है, गेम कैसे खेली जाती है, चाहे वो स्पोर्ट्स बैटिंग हो, Roulette हो या कोई कार्ड गेम हो, कि भी कैसे खेलना है। कार्ड गेम है तो आपको कार्ड गेम आनी तो चाहिए ना, Roulette है तो आपको पता तो होगी नेबर नंबर क्या होते हैं, सीरीज क्या होती है, कैसे बेट लगाई जाती है। ये तो हो गया ये तरीका जीतने का, पर इसके बाद इस तरीके से आपका पैसा तो बढ़ जाएगा। दूसरा तरीका आता है साइकोलॉजी, माइंड गेम, जहां पर आपकी साइकोलॉजी इन्वॉल्व होती है। अब आपका, आपने ट्रिक और स्ट्रेटेजी से, स्किल से पैसे को, अमाउंट को बढ़ा तो लिया, पर अब वो दिमाग के ऊपर एरोगेंस आ गया, ईगो आ गई, घमंड आ गया, ओवर कॉन्फिडेंस आ गया, अब आप रुक ही नहीं रहे हो कि आज ही मैं करोड़पति बनूंगा। इसका क्या इलाज है? ये दूसरा पार्ट है। पहला पार्ट तो क्या स्किल, अगर आपको रुकना आता है, कंट्रोल है, पर आपको खेलना नहीं आता तो भी आप माइनस में रहोगे। आपको खेलना आता है, आपका अमाउंट बढ़ जाता है, पर आपको रुकना नहीं आता, यहाँ पे माइंड गेम है। आप खाली माइंड गेम से अगर खेलना नहीं आता तो माइंड गेम का क्या अचार डालोगे, दिमाग पर बहुत कंट्रोल है आपका, पर आपको गेम खेलना नहीं आता है तो भी आप माइनस हो। गेम खेलना आता है, पैसा बढ़ जाता है, पर दिमाग पर कंट्रोल नहीं, तो भी कोई फायदा नहीं। ये दोनों का मिक्स, मिक्स चलेगा।
OP lizard gamer, roulette pattern है काफी सारे, आपने कहा था वीडियो बनाऊंगा पर क्या हुआ? बनाऊंगा बॉस, कई बार दिमाग से निकल जाता है, मैं भी बोल के भूल जाता हूँ। तो अभी मैं सीरीज के वीडियो बना रहा था, जैसे मैंने जीरो स्पेल के ऊपर बनाया, मैंने ऑफलिन्स के ऊपर बनाया, अभी फाइव एट के ऊपर बनाया, फाइव एट सीरीज है, और उसके बाद एक ही सीरीज बचेगी बिग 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 सीरीज, जो जिसको जीरो टू थ्री सीरीज बोलते हैं। तो वो बिग सीरीज का वीडियो आने के बाद में मैं फिर पैटर्न के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, नेबर बेट के ऊपर वीडियो बनाऊंगा। एस आर ग्रुप, मेरा नाम राम भजन द्वि द्विवेदी है, मैं gambling स्टॉप कर दी है, मैंने gambling स्टॉप कर दी। एस आर ग्रुप बहुत अच्छी बात है, आपका नाम राम भजन द्विवेदी, दो वेद पढ़ने वाले हो आप, पढ़ चुके हो, मतलब आपके पूर्वज दो वेद पढ़ चुके हैं चार में से, इसलिए द्विवेदी द्विवेदी। मैंने gambling स्टॉप कर दी, बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया फैसला, बस इस पे कायम रहना। Monisha D, have visit Goa, Majestic Pride Casino, seems no scam और cheating in games, it's true what we have seen. देखो casino एक ही चीज पर चलता है, वो है ट्रस्ट। तो casino में चीटिंग नहीं होती है, जो मेरा मैंने देखा है ऑफलाइन के अंदर, वो सिंपल है भाई, बॉल घूम रही है। मेरे पास एक roulette है, मैं अभी आने वाले दिनों में आपको अपने चैनल पे दिखाऊंगा कि भी बॉल घूम रही है और आप वही सब देखोगे उसके अंदर जो आपको लगता है अरे ये तो चीटिंग हो रही है, एक ही नंबर बार बार क्यों आ रहा है, ये बॉल कैसे उछल के इधर हो गई। वो नॉर्मल roulette है, बच्चों के गेम का roulette है। Mahendra Narendra Singh, sir I am great fan of you yours, can I come to meet you? Most welcome, आप कभी भी आकर के मुझसे मिल सकते हो। अगर मैं goa में हुआ, India में, मतलब goa में हुआ तो मैं आपसे डेफिनेटली मिलूंगा। बस एक चीज का ध्यान रखना कि मैं जुए की, पैसों की, काम धंधे की कोई बात नहीं करूंगा। बाकी आप लंच पे आओ, लंच करेंगे, चाय के टाइम पर आए तो चाय पियेंगे, आराम से बैठ के खूब बातें करेंगे, पर gambling को लेकर के नहीं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि यार कोई मेरे पास आए और मैं उसके साथ जुआ डिस्कस करता रहूँ। ऑलरेडी मैं सारी चीजें अपनी बात कर चुका हूँ। वैसे पर्सनली आप आके मिलो, कोई दिक्कत नहीं है। एक ये आए हैं देव्यांश गोयल, कह रहे गरीबों के परेश रावल। ये मुझे कह रहे हैं गरीबों के परेश रावल कि मैं गरीबों का परेश रावल हूँ। इनको इस बात से खुशी मिल रही है, ठीक है। कई लोग होते हैं उनको ना किसी को के साथ मजे लेने में, अब सोचो कि इनकी क्या फिलोसफी होगी लाइफ की, कि इनको एक आदमी यहाँ पर बैठ करके ढाई सौ लोगों का जुआ छुड़वा चुका है, यहाँ पर बैठ करके लाइव में सवाल के जवाब दे रहा है, ये मुझसे कोई भी इंपॉर्टेंट सवाल पूछ सकता था, ये मजे ले रहे हैं, तो मजे ले रहे हैं गरीबों के परेश रावल। ये बॉडी शेमिंग वाले लोग होते हैं, ये किसी को मोटा बोल देंगे, किसी को काला बोल देंगे, किसी के नाम बोल देंगे, किसी की शक्ल किससे मिलती है उससे, ये मजे लेंगे, जिंदगी इनसे मजे लेती है फिर बाद में।
गरीबों के परेश रावल, तो ठीक है कोई बात नहीं, कह दो क्या हो गया, मिल गया आपको दस बीस हजार रुपये मिल गए इस बात को कहने से। और कह दो, और दो चार चीजें लिख दो, अमरीश पुरी बोल दो, गाली वाली लिख दो, कुछ भी जो लिख सकते हो आप। गरीबों का परेश रावल हूं पर गरीब नहीं हूं। वंश शर्मा, मनी मैनेजमेंट बताओ gambling के लिए सर। मनी मैनेजमेंट पे मैंने कम वीडियो बनाए हैं। मनी मैनेजमेंट का मतलब होता है कि कितना पैसा लेकर के बैठे हैं, बेट का अमाउंट कितना होना चाहिए, इतने अमाउंट में कितनी बेट लगानी चाहिए, कितने की बेट एक, एक लगानी चाहिए, और दूसरा कितने टारगेट डिसाइड करना चाहिए। टारगेट भी तो आप अपने अमाउंट से ही, तो इसको मनी मैनेजमेंट बोलते हैं। इसके ऊपर मैंने ज़्यादा नहीं, दो तीन वीडियो बनाए होंगे शायद पिछले डेढ़ दो साल में, तो कम वीडियो बनाए, बनाऊंगा इसके ऊपर। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। लोग पैसा लेके आते हैं, टारगेट अपने पैसे की औकात से बड़ा डिसाइड कर लेते हैं। बेट की चिप छोटी होती है, अमाउंट टारगेट बड़ा होता है, कभी जिंदगी में नहीं पहुंच पाओगे। जैसे मान लो मैं तीन हजार रुपये डिपॉजिट करता हूँ और बीस की चिप से खेलता हूँ और मेरा टारगेट होना चाहिए नौ हजार, कभी नहीं पहुंच पाऊंगा बीस की चिप से नौ हजार पे, कभी नहीं पहुंच पाऊंगा। मैं सिर्फ इसलिए सिलेक्ट करता हूँ कि शुरू में पहले देखें कि बेट किस तरफ जा रही है। वंश शर्मा का हो गया। शुभम जायसवाल, जितना इन्फ्लुएंस मैं आपसे हूं आज तक नहीं हुआ, gambling थिंक से नहीं, मेंटली स्ट्रॉन्ग से इन्फ्लुएंस हूं। Gambling ट्रिक से नहीं, मेंटली स्ट्रॉन्ग से इन्फ्लुएंस हूं, please teach me. Shubham Jaiswal, मैं कोशिश आ, मैंने मतलब जितना आप लोगों को भी रोटी खाते हो दिमाग तो होगा ही, आप लोगों को मालूम होगा मैं कोई बात को छुपाता नहीं हूँ। मतलब मैंने ऐसा नहीं कि मैंने मेरे पास जो कोई मेंटली स्ट्रांग रहने की ट्रिक है तो मैंने वो छुपाई है जी मैं नहीं बताऊंगा, या किसी कोर्स में बताऊंगा या किसी को पर्सनली बताऊंगा, ऐसा नहीं। तो मैं क्या करता हूँ, तो मैंने जो तरीके अपनाए कि भैया छोटा छोटा हिट करके भागो, तो मेंटली स्ट्रांग किया अपने आप को कि भी सबसे बड़ी चीज है gambling के अंदर एक्सेप्टेंस, कबूल। तो मैंने कबूल कर लिया कि अगर मैंने अमाउंट को बड़ा किया तो वो बड़ा अमाउंट मेरी खोपड़ी पर नाचता है, हर एक के नाचेगा, अकड़ आ जाएगी, लगेगा मैं ही दुनिया का सबसे बड़ा गैम्बलर हूँ, आज ही मैं सब कुछ खाली कर दूंगा, आज casino खरीद लूंगा, ऐसी फीलिंग्स आती है। तो उसका तोड़ यह है कि उस लेवल तक पहुंचो ही मत। तो मैं छोटे छोटे विड्रॉल करता हूँ, जब ऑफलाइन भी खेलता हूँ ना, casino में जाता हूँ, तो जैसे एक बेट आ गई, कैश दे भाई, कैश चिप दे, कैश लेता रहता हूँ, मतलब रूलिंग चिप नहीं रखता हूँ अपने पास। और उसके अलावा मैंने बोला कि विनिंग अमाउंट को जीरो कर दो, अगर आप अपनी मर्जी से जीरो नहीं करोगे तो casino जु, जुआ जीरो कर देगा। तो मैं क्या करता था, जो भी अमाउंट जीतता था उसको मैं पहले अपने ऊपर खर्च कर देता था, चाहे मैं अपने घर का कोई सामान लाऊं, बच्चों के लिए कुछ लाऊं, अपने लिए कुछ लाऊं, जो भी करूं, उसको जीरो करता था, फिर जाएगा। अगर जीरो नहीं किया तो अगले दिन वो मेरे ऊपर हावी होगा। अब मुझे मालूम है कि मैंने जीता हुआ पैसा तो जीरो कर दिया, मान लो किसी को दे दिया, कहीं फंसा दिया, कुछ भी किया। अब जब जीता हुआ मेरे पास है नहीं तो मेरे पास फिर उतना ही है जितने से मैं कल जीता था, तो फिर मुझे, मैं औकात में रह के खेलता हूँ। तो ये मेरे तरीके हैं, यही तरीका मैं लोगों को बताता हूँ कि मैंने ये किया है। मैं नहीं कह रहा कि ये तरीके आपके ऊपर भी काम करेंगे, पर मैंने ये किया है।
कमल यादव सर, जब ज़्यादा विन करता हूं तो सीविंग्स वाले विड्रॉल जानबूझकर लेट करते हैं और अनप्लेड अमाउंट से शो करके विड्रॉल रिक्वेस्ट रिजेक्ट कर देते हैं। अनप्लेड अमाउंट मुझे नहीं मालूम, अगर आपका कभी भी कोई ऐसा अमाउंट आप जीत गए हो, थोड़ा मतलब बड़ा अमाउंट हो और आपको लगता है कि विड्रॉल में लेट हुआ है और आपने अगर मेरा प्रोमो कोड यूज किया, आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं आपका विड्रॉल फास्ट करवाऊंगा उनको, मतलब मैं आपकी तरफ से मेल भेज दूंगा कि भाई ये व्यक्ति ने मेरा प्रोमो कोड यूज किया है, इसका विड्रॉल आपने क्यों रोका हुआ है, क्या रीजन है। टेक्निकल एरर महीने दो महीने में एक बार होता है, वो तो एक दो बार होता है, पर अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने विड्रॉल रिक्वेस्ट दी और वो लेट हो रहा है तो मैं इतना मैं आपके लिए कर सकता हूँ। टेक्नो यार, हेलो नरेश जी, पार्टी तो बनती है। डेली जीतने से casino वाला प्लेयर को casino में एंट्री बंद कर देते हैं क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। आप जितने मर्जी बार जीतो, जितना मर्जी अमाउंट जीतो, casino आपको कभी भी बंद नहीं करेगा। ये तो इलीगल हो जाएगा ना, casino के ऊपर भी तो अथॉरिटीज होती हैं, जीतने की वजह से नहीं बंद कर सकते। हाँ, आपने वहां पे जीत के कोई बदतमीजी करी, कोई हुड़दंगबाजी करी, शराब पी के कोई ड्रामा किया, कोई गेम में चीटिंग करी, कोई चोरी करी, किसी की चिप ले ली या किसी की गेम खराब करी, तब वो आपको ब्लॉक बैन करते हैं, ब्लैकलिस्ट कर देते हैं, छह महीने के लिए करते हैं। तो ऐसा नहीं कि आप जीत रहे हो, ये कोई आधार नहीं होता कि ये आदमी जीत रहा है। वो फिल्मों वाले जुए के अड्डे नहीं कि रंगा बिल्ला चला रहे हैं जी, और ये जीत गया तो इसको मार के भगा दो, ऐसा नहीं है। लोग एक एक रात में वहां पे करोड़ों रुपया भी जीतते हैं, कई लोग ऐसे हैं, वो उल्टा उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करके उनको उनके होटल तक पहुंचाया जाता है। casino एक ही चीज पे चलता है, वो है ट्रस्ट। मोहित कह रहे हैं भाई जी मैं मैं पढ़ रहा हूँ, ये तो इन सबको खुद समझना पड़ेगा, कोई ऊपर से थोड़ी आएगा समझाने भाई जी कि ये काम मत करो, कुछ नहीं है इसमें बर्बादी के अलावा। बॉस ऐसा नहीं होता है, ये इनको भी मालूम है कि क्या चीज है। आपको अभी फिर मोहित, आपको अभी ये मालूम नहीं कि एडिक्शन क्या चीज होती है। लोगों को पता होता है सिगरेट खराब है, सिगरेट के डब्बे के ऊपर फोटो भी छपी होती है, मालूम है कि उनके लंग्स काले हो रहे हैं, फिर भी वो सिगरेट पीते हैं। उनको काउंसलिंग की जरूरत होती है। मैंने दस साल में चेन स्मोक कर रहा हूँ, दस साल मैंने लगातार सिगरेट पी है, और दो हज़ार नौ, तेरह सितंबर दो हज़ार नौ को मैंने आखिरी सिगरेट पी थी, और बिना किसी निकोटिन के, बिना किसी चीज के मैंने छोड़ दी। पर मेरा कंट्रोल था, सबका नहीं होता ना। इसलिए ये कहना कि इन सबको भी तो पता खराब है क्यों खेल रहे हैं, भाई लत पड़ी हुई है। मैंने पांच वीडियो बना के डाले कोर्स के इसके ऊपर कि भी किस तरीके से दिमाग काम करता है। ये इतना आसान नहीं है कि अरे तुझे पता तो है तू जुए में हर जगह फिर क्यों खेल रहा है, ऐसा नहीं होता है। घबराहट होती है, फ्रस्ट्रेशन होती है। जो आदमी जुआरी है उसको यकीन भी हो गया है, भगवान ने भी आके बोल दिया कि बॉस तू जुए में बर्बाद हो जाएगा, तू नहीं जीत सकता। उसके बावजूद अगर वो जुआ नहीं खेलेगा, वो चिड़चिड़ा हो जाएगा, वो फ्रस्ट्रेटेड हो जाएगा, उसके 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 किसी काम में मन नहीं लगेगा, हाथ कांपने लगेंगे, जैसे शराब पीने के पीने वाला शराब नहीं पिएगा तो हाथ कांपते, वो कुछ भी हरकत करेगा, क्योंकि उसके दिमाग के अंदर कंडीशनिंग हो चुकी है जुए की, उसको लत पड़ चुकी है। एडिक्शन, एडिक्शन इसी को तो बोलते हैं, लत।
अगर इतना ही आसान है कि भाई पता तो है तुझे जुआ खराब है, फिर क्यों खेल रहा है? फिर जाके पूछो युधिष्ठिर से क्यों अपनी बीवी लगा दी थी दाव पे। ट्रैप है ये, माइंड ट्रैप है, ये काउंसलिंग से छूटता है। ये जो मैं यहाँ पे बैठ के दो दो तीन तीन घंटे भाषण दे रहा हूँ ना, ये एक तरह से काउंसलिंग कर रहा हूँ। अभी इनको मालूम है कि यार एक आदमी लाइव में बैठ करके एक घंटे से ये बात बोल रहा है कि यार इसमें बर्बाद हो जाओगे, अगले एक डेढ़ घंटे तक और बोलता रहूंगा। ऐसी थोड़ी ढाई सौ लोगों ने ये दावा किया सामने से कि यार आपकी वजह से हमने जुआ बंद कर दिया। अभी इसी लाइव में ही दो तीन लोग दावा कर देंगे। गैम्बलर्स को आप मजाक नहीं उड़ाना है, गैम्बलर्स के साथ नफरत नहीं करनी है, उनका मजाक नहीं उड़ाना है, उनको समझना है। लत है, कल को किसी भी तरह की लत हमारे घर में भी किसी ना किसी को लग सकती है, हमें लग सकती है। ड्रग्स की लत लग जाएगी तो आप क्या बोलोगे ड्रग एडिक्ट को कि भाई तेरे को मालूम तो है ड्रग्स खराब है, क्यों ले रहा है? वो कहेगा भाई मुझे लत लग चुकी है। किसी को पॉर्न देखने की लत लगती है, किसी को वीडियो गेम खेलने की लत लगती है। बच्चों को वीडियो गेम खेलने की लत नहीं लगती है? आजकल मोबाइल की लत नहीं। आप, आप अपने आप से पूछो कि आप कितनी देर फोन पे चिपके रहते हो। दस मिनट आपका फोन ना मिले आपको टेंशन हो जाती है। तो आपको भी तो फोन की लत लग गई ना, एडिक्शन है ना। तभी तो आ, क्या बोलते हैं वो डिटॉक्सिक फोन के लिए वो आजकल वो खुलते जा रहे हैं हब। आप इनको बोल रहे हो खराब चीजें, आपको भी तो मालूम है ना कि फोन और इंटरनेट कितना हमें कचरा हमारे दिमाग में भरता है, फिर भी आप कितना वक्त फोन पे बिताते हो। अभी भी आप इस समय फोन पे हो तभी तो मेरे को देख रहे हो। हमें चीजों को समझना है। लत हम सबके अंदर होती है, किसी को चाय पीने की लत है, किसी को खाना खाने का मीठा खाने की लत है, किसी को पान खाने की लत है खाने के बाद। और एक लत तो आप सब में कॉमन है, पैसा कमाने की लत। अपनी जरूरत के लायक तो पैसा कमा लेते हो, फिर भी क्यों जाते हो गुलामियां करने, क्यों जाते हो अपनी फैक्ट्री रोज सुबह से शाम तक, क्यों जाते हो नौकरियां करने, जी sir sorry sir thank you sir कहने, क्योंकि पैसा कमाने की लत लग गई है। नहीं तो अपनी जरूरत के लायक तो आपके पल्ले है पैसा, फिर क्यों सुनते हो लोगों की गालियां। इसलिए अगर लत हम सबके अंदर है, किसी ना किसी तरह की लत है, किसी को रोज मंदिर जाने की लत है, किसी को रोज पैसा कमाने की लत है, इन लोगों का मजाक उड़ा के कुछ नहीं होगा। एडिक्शन एक माइंड गेम होता है। सर जीएसटी का क्या सीन है goa में casino में? संदीप नारंग, कुछ casino है, लगभग आधे casino जो हैं वो समझ लो जीएसटी काट रहे हैं, कुछ casino हैं जो कैश कैश बाइंग करने पर जीएसटी नहीं काट रहे हैं। जैसे deltin रॉयल के बारे में अभी तक किसी casino नहीं गया हूँ, ये एक अक्टूबर से लागू हुआ है, उस समय मैं दुबई में था, अभी मेरे को आए हुए पंद्रह बीस दिन हो चुके हैं, मैं अभी भी नहीं गया हूँ किसी casino में। पर मुझे लोगों ने बताया है, जो मेरे एक दो फ्रेंड है जो goa में ही रहते हैं, गैम्बलर हैं, तो वो बताते हैं, कहते हैं deltin रॉयल के सभी casino में कट रहा है, अट्ठाईस परसेंट जीएसटी काट रहे हैं। और चांसर रिजॉर्ट casino जो है, जो मेरा फेवरेट casino है, वो भी अट्ठाईस परसेंट जीएसटी काट रहा है बाइंग में ही। और पर neo majestic paradise cash buying पे नहीं काट रहा है, casino प्राइड भी नहीं काट रहा है, और हयात भी नहीं काट रहा है, स्ट्राइक casino जो है।
एम टी कह रहे हैं हाय सर मैं एक हज़ार हारता हूँ, उसको रिकवर के चक्कर में पच्चीस लाख लॉस हो गया दो साल में। बहुत सबके साथ यही कहानी है, क्या कर सकते हैं। सोचो अगर एक हज़ार को अगर एक्सेप्ट किया होता तो यहाँ तक हम नहीं पहुँचते। नारायण ब्राह्मण सैम डी सर मैं सेविंग्स में सात लाख लॉस में हूँ, अब लोन भी ज़्यादा हो गया है, क्या करूँ? बॉस एक ही है कि सात लाख को सात लाख पर ही रोक दो, सात लाख एक हजार मत होने दो, जुआ छोड़ दो। अगर आप सात लाख रुपए को अपने सिर पर हावी होने दोगे कि यार सात लाख तो चले गए, आप क्या रुकना, अब एक ट्राई कर लेते हैं, क्या पता आधे भी आ जाए तो बंद कर दूंगा, नहीं, अगर ऐसा करोगे ना, थोड़ा जीतोगे ज्यादा हारोगे, थोड़ा जीतोगे ज्यादा हारोगे, और सात लाख रुपए कब सत्रह लाख बन जाएगा पता भी नहीं चलेगा। Jitendra Pandey hello, I have a question, ask your question. M T कह रहे मैं ज़्यादा पैसे सीविंग्स पर हारा और बेटवे पर दस लाख, पंद्रह लाख, वहाँ दस लाख। वो देखो कोई भी हो है तो सब जुए के अड्डे ना, ऐसा थोड़ी मैं सीविंग्स का नाम ले रहा हूँ, उससे उनसे पैसा ले रहा हूँ, उसका अपना प्रोमो कोड दे रहा हूँ तो आप सीविंग्स पर जीत जाओगे। सीविंग्स भी तो जुए का अड्डा ही है, बर्बाद तो लोग वहां भी होंगे। सर जी मैं चौंसठ लाख लॉस में हूँ था, लेकिन इधर तीन महीने में तीन लाख लॉस कवर किया, कवर हो गया है, अब आगे कंटिन्यू रखूं या रुक जाऊं, सजेस्ट करिए। मनोज यादव मेरे ख्याल से देखो अगर आप रुकने पर आपका जो बैलेंस अमाउंट जो आप लॉस में हो उसको अगर छोड़ करके काम चला सकते हो तो आपको रुकना ही सबसे बेस्ट ऑप्शन है, सबसे बेस्ट ऑप्शन है यहीं रुक जाओ। और लाने के चक्कर में मत जाओ, वो और लाने के चक्कर में क्या होगा, थोड़ा आएगा फिर थोड़ा और ज्यादा चले जाएगा, फिर आपको अगर नहीं पहले तो आ गया था एक बार और ट्राई करते, ये ऐसे कम ज्यादा कम ज्यादा करते करते घाटा और बढ़ेगा। जितेंद्र पांडे सर मैं दस लाख का लॉस में हूँ, क्या मैं बीस लाख ऐड कर सकता हूँ? दस लाख लॉस में हूँ, क्या मैं बीस लाख ऐड कर सकता हूँ? लॉस में ऐड कर सकते हो, दस लाख के लॉस को आप बीस लाख और ऐड करना चाहते हो, या आप चाह रहे हो कि मतलब बीस लाख प्रॉफिट कमा सकता हूँ? तो देखो बीस लाख प्रॉफिट कमाना तो बहुत मुश्किल है। हाँ लॉस में आप अपने दस लाख के लॉस को तीस लाख बनाओ, पचास लाख बनाओ, उसके लिए तो casino हमेशा आपका स्वागत करेगा। देखो पहले क्या होता है ना, हम लोग जाते टूट पड़ते हैं। किसी ने मैं मतलब मैं देखता हूँ कितने लोग बोलते हैं हमने इतने लाख लॉस में हो गए, मैं पूछता हूँ क्या खेलते हो, वो बोलते हैं हम जी Roulette खेलते हैं। तो मैं बोलता हूँ कि नेबर खेलते हो या सीरीज खेलते हो, मालूम क्या बोलते हैं, वो क्या होता है। यार आपको नेबर नहीं मालूम किस नंबर का नेबर क्या है, सीरीज क्या है, इसका मतलब है कि फिर आप पैटर्न कैसे पहचानोगे हिस्ट्री पढ़ के। और आप कह रहे हो हम तो दस लाख हार गए, पांच लाख हार गए, मतलब आपको बिना आते हुए कि मैं क्या खेलता हूँ, कुछ नहीं, वो लाल काला खेलते थे जी, या तो डजन खेल लिया या कॉलम खेल लिया।
सबसे आसान दिखता है ना वो। रोमिल गाला सर आपने मेरे को टेलीग्राम में ट्रैवल नॉलेज में, आपने टेलीग्राम में ट्रैवल नॉलेज में ब्लॉक से हटाया नहीं अभी तक। टेलीग्राम का तो मुझे मालूम नहीं, टेलीग्राम पे तो मेरी पता नहीं आपसे बात हुई नहीं हुई, मैं travel and knowledge की बात कर रहा हूँ चैनल की। टेलीग्राम का तो मेरा चैनल ही money is nothing है नाम से है, अभी चेक कर लूंगा, नहीं होगा तो मैं हटा दूंगा। सर मैं शेयर मार्केट में चालीस लाख हार गया हूँ, बहुत दिमाग खराब हो गया है, एडिक्ट हो गया हूँ, प्लीज सजेस्ट। देखो शेयर मार्केट में मैं भी पैसा लगाता हूँ, पर मैं इन्वेस्ट करता हूँ शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म, मैं इंट्राडे नहीं करता हूँ, मैं वो ऑप्शन और ट्रेडिंग नहीं करता हूँ, क्योंकि वो तो फिर एक तरह का सट्टा ही हो गया ना। हम ये ये जो है ना इजी मनी, जिसमें हमें लगता है कि बस कोई प्रोडक्ट तो इन्वॉल्व नहीं है, सीधा पैसे से पैसा कमा सकते हैं, तो ये तरीका नहीं है पैसिव इनकम का, ये एक्टिव इनकम है। मैं हमेशा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूँ स्टॉक मार्केट में। जैसे मैंने आइडिया के, के स्टॉक्स में पैसा डाला, जब डाला जब वो तीन रुपए तक चले गया था, पाँच में चले गया था, आज मेरे पास उसके दस हज़ार से ज़्यादा शेयर है और अब वो तेरह पार कर चुका है। पिछले कई दिनों से वो तेरह चौदह तक भी चले गया था। एनडीटीवी लगातार गिरता जा रहा था, मैं खरीदता जा रहा था, अब एनडीटीवी रिकवरी पर आ गया, एक सौ पचानवे रुपये तक चले गया था एनडीटीवी, मैंने एक सौ पचानवे रुपये में भी खरीदा एनडीटीवी, एक सौ इक्यानवे में भी खरीदा है। अभी वो पिछले कई दिन से दो सौ पार कर गया, अब तो दो सौ पच्चीस रुपये के आसपास नाच रहा है। ऐसे ही casino का एक ही कंपनी है, वो बहुत नीचे गिर गई थी, अभी भी गिरी हुई है, बहुत नीचे ही है, पर मैं मेरा उसमें पैसा पड़ा हुआ है भाई, ठीक है, जिस दिन बढ़ेगा बढ़ेगा, मैं सट्टेबाजी नहीं करता। नारायण ब्राह्मण, मेरा तो असल में एक भी रुपया नहीं हुआ कि मेरा लास्ट मंथ में जाना चाहिए क्या? हम पच्चीस और इकतीस दिसंबर जाने का सोच रहे हैं। बॉस उस समय तो बहुत भीड़ होगी और casino तो अभी तक नहीं हुआ लॉस, तो आगे भी नहीं होगा, ये कोई गारंटी थोड़ी है। Mahendra Singh hello Rakesh sir, roulette में डजन और कॉलम बेट पे एक का तीन प्रॉफिट करके आप बना दूंगा वीडियो बना, हालांकि मैं आउटर बेट खेलता नहीं हूँ, पर अगर आप कह रहे हो तो एक बार बना दूंगा, क्योंकि डजन में आप जितना अमाउंट लगाओगे, डजन की बेट बड़ी करने पे ही फायदा होता है, छोटी बेट में नहीं कोई फायदा होगा। तो बड़ी बेट जब आप करोगे तो उतने में तो आप डायरेक्ट नंबर लगा के आपका काम बहुत जल्दी हो जाता है।
Last Saturday I made one lakh with thirty K rolling in MP. MP कौन सा हुआ? मजेस्टिक प्राइड। चलो अच्छी बात है कि आपने एक लाख रुपया लास्ट सैटरडे बनाया तीस हजार की रोलिंग से। बनाना बड़ी बात नहीं है, कैश करके अपने घर ले जाना और उसको अपनी लाइफ में यूज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। कैलाश बर्थडे कह रहे हैं, बर्थडे अबे यार फिर से पकाएगा, अच्छा हुआ चैनल ब्लॉक हुआ है तो। कौन सा चैनल ब्लॉक हुआ है बॉस? किसका चैनल ब्लॉक हुआ है? और कैलाश बर्थडे अगर मैं पका रहा हूँ तो आप पक क्यों रहे हो? डॉक्टर ने बोला पकने के लिए? या इतना वेला टाइम है कि जो चैनल पका रहा है वहां पे भी पड़े रहते हो? मैं पका रहा हूँ क्योंकि आप पक रहे हो। मैं तो पकाने का पैसा ले लूंगा यूट्यूब से, मुझे कुछ ना कुछ लाइव सेशन का पैसा मिल जाएगा। आपका तो नेट भी यूज हो रहा है और आपकी अकल भी पक रही है। मैं घर से थोड़ी गया था बुलाने आपको कि आओ पको राजमा की तरह। मनोज यादव सर गाइड करिए कि आगे खेलूं या छोड़ दूं। बॉस छोड़ दो, आगे खेलोगे तो फिर जाओगे माइनस में, बिल्कुल छोड़ दो। ये तो पूछने का सवाल ही नहीं है, इससे तो निकल जाओ। यही आपकी जीत है जुए में, जुआ छोड़ देना ही सबसे बड़ी जीत है। सत्तर लाख का लॉस हो गया दो साल में। नीरव डांगो डांगो सर मैं आठ दस दिन विन करता हूँ लेकिन ज़्यादातर ही जीतता हुआ अमाउंट जब तक नहीं जाता मेरा माइंड कंट्रोल नहीं होता। ये तो सबके साथ प्रॉब्लम है ना बॉस, कुछ तो स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी ना। एसएससी गवर्नमेंट एग्जाम है, अट्ठारह प्लस वाले देते हैं। अच्छा एसएससी गवर्नमेंट एग्जाम है, मैं समझता था एसएससी टेंथ को बोलते हैं, मैट्रिक बोलते हैं ना, मैट्रिक टेंथ होती है। एसएससी गवर्नमेंट एग्जाम में अट्ठारह प्लस वाले देते हैं। किस चीज़ का एग्जाम होता है, मतलब उसके बाद क्या मिलेगा, किस चीज़ का सर्टिफिकेट मिलेगा उसके बाद एसएससी के बाद? इलेवेंथ का? कपिल नमस्ते।
पार्टी तो बनती। आप बोले casino में आप मशीन पे खेलते हो, वो क्या ऑनलाइन गेम है क्या? नहीं, ऑनलाइन गेम नहीं है। मशीन का मतलब कि एक Roulette होता है, ऑटो, ऑटो Roulette, मतलब अपने आप वो बॉल घूमती है और 45 सेकंड का टाइम मिलता है आपको बेट लगाने का। 45 सेकंड काफी टाइम होता है। और उस Roulette से कई सारी मशीनें टच स्क्रीन वाली टीवी समझ लो, टच स्क्रीन वाली स्क्रीन काफी सारी होती है, उस पर एक सीट होती है, हर आदमी अपनी अपनी सीट पर बैठ जाता है और टच स्क्रीन पर बेट लगाता है। Roulette के नंबर उस पर दिख रहे होते हैं और Roulette का पहिया भी घूमता हुआ उसमें दिख रहा होता है। तो वो ऑनलाइन नहीं होता, वो लाइव Roulette ही चल रहा होता है, उसको कोई ऑटो Roulette बोलते हैं उसको। सर कुछ तो बताओ, मेरा माइंड कंट्रोल कैसे करें? बॉस थोड़े दिन का गैप लो ना, ब्रेक लो। आप लोग लगातार खेलते हो, लगातार सवाल पूछ रहे हो, थोड़े दिन ब्रेक तो लो। मेरा वीडियो भी मत देखो, कुछ मत देखो, एक दो दिन का टाइम तो दो अपने आप को। आपका दिमाग आपको सजेस्ट करेगा। इतना भागते रहोगे, इतना लगातार खेलते रहोगे तो कहाँ दिमाग काम करेगा। सर मैंने अपने भाई और अपनी माँ को बहुत परेशान किया है, उनकी आत्मा बहुत दुखाई है जुए के चक्कर में, बहुत रियलाइज हो रहा है, आज रोना आ रहा है, क्या गलती कर दी मैंने। कोई बात नहीं बॉस, अब आप आगे ज्यादा उनका ख्याल रख के, जुआ छोड़ के, ढंग से किसी और रास्ते से पैसा कमा के आप अपनी गलती सुधार सकते हो। हार्ड टच स्टेटस कह रहे हैं, हजार रुपए से सौ रुपए कमाओ, बस ज्यादा नहीं। हजार रुपए से दस दिन सौ रुपए कमाओ तो दस दिन में हजार रुपए आपके पास आएगा, हजार का हजार। फिर ग्यारहवें दिन आपसे गलती होगी और आपका हजार चले जाएगा। मंगल सिंह कह रहे thanks for sharing information, you are welcome. How to control masturbation addiction, my age is 19। Yes sure, ये क्वेश्चन यहाँ का नहीं है क्योंकि ये money is nothing मेरा चैनल जो है ये casino से रिलेटेड है। इसके लिए मैं सैटरडे को शनिवार हर 10 बजे लाइव आता हूँ। ये सवाल वहाँ का है, एक्चुअली में ये सवाल मेरा भी नहीं है, ये किसी इस तरह के जो एक्सपर्ट होते हैं उनका है, पर मेरे को, मैं इसका सवाल का जवाब दे सकता हूँ, ठीक है ना। तो आप वहाँ पर पूछ लेना, मैं वहाँ पर जवाब दे दूंगा। I know you are student, 19 साल के तो स्टूडेंट ही हो गए। और ये नॉर्मल है, इसको इसके में इसके इस चीज़ को ना हीन भावना में मत लाना कि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पाप कर रहा हूँ। ये नॉर्मल है, इट्स नॉर्मल, ये बॉडी की रिक्वायरमेंट है। भक्ति रस सर आपके वीडियो देखकर प्रॉफिट में आने लगा, चलो अच्छी बात है। सोमनाथ विषय ऑनलाइन कैसे खेलें? यार ना ही खेलो तो सबसे ज्यादा अच्छा है।
वैष्णव शर्मा कह रहे हैं maximum bet roulette outer bet in goa casino sir ji. Maximum तो पाँच हजार भी होती है और वीआईपी के अंदर शायद मेरे ख्याल से वीआईपी जो कसिनोज होते हैं उनके अंदर उससे ज़्यादा पाँच हजार तो मैंने देखी है। नॉर्मल Roulette में पाँच हजार तक आप आउटर बेट लगा सकते हो और मैक्सिमम जो जो वीआईपी Roulette होते हैं उसमें पचास हजार, पर वो पचास हजार भी होती है तो उसमें मिनिमम भी बहुत बड़ी होती है। आप ये मत सोचो कि आप, मुझे मालूम है आपने सवाल कहाँ से पूछा, आपने कहा मैक्सिमम कितनी होती है, इतनी बार तो मैक्सिमम आता ही है तो मैं आउटर बेट लगाता चला जाऊंगा, वो नहीं आएगी मैं उसको बढ़ाता चला जाऊंगा और वो फिर एक दिन आ जाएगी। ऐसा नहीं होता। जहां पर बेट का अमाउंट ज्यादा है वहां पर फिर मिनिमम बेट भी ज्यादा होती है। जहां पर पांच हजार लिमिट है मैक्सिमम की, वहां पर मिनिमम बेट पांच सौ रुपए है, तो पांच सौ रुपए को पचास हजार रुपए तक कितनी बार में डबल हो जाएगा, आप खुद कैलकुलेशन लगा लो। इसलिए ये गलती मत करना। So what is the amount from which high rule high roller gambler used to play roulette? ये तो डिपेंड करता है ना, हाई रोलर में भी तो औकात होती है ना। कई ऐसे कसी, हर casino के अंदर एक वीआईपी टेबल होती है, वहां पर लोग खेलते हैं, उनकी एक एक बेट भी पांच पांच लाख रुपए की बेट होती है, वो लाते ही पचास पचास लाख रुपए। हाई रोलर गैम्बलर की भी तो अंदर होता है ना, एक दस लाख का भी हाई रोलर गैम्बलर है, एक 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 करोड़ रुपए भी लाते हैं, ऐसे पूरे के पूरे बंडल आते हैं गिनने के लिए। तो हाई रोलर में भी बहुत सारी कैटेगरी होती है। क्या आपके सामने किसी आदमी ने करोड़ों या में या बहुत लाखों में पैसे जीते? लाखों में जीते हैं एक दो बार ने। और एक तो मैं अभी उस दिन मैं नहीं गया था, रेगुलर जा रहा था पर उस दिन नहीं गया था, अगले दिन मैं गया तो मुझे लोगों ने बोला कल रात को मालूम है एक आदमी ने एक करोड़ पैंतीस लाख जीते, गुजरात का था कोई। तो वो कोई बड़ी बात नहीं है, वो ऑनलाइन में भी लोग बड़ी बड़ी जीतते हैं। बात ये कि उसके बाद उससे कितना हारा ये किसी को नहीं पता। ये तो पता है कि वो एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए कल प्लस होकर के गया है, पर वो खेलने के लिए लाया भी तो पचास लाख रुपए था ना, पचास लाख से खेल रहा था, एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए प्लस हुआ, चले गया अगला बंदा। पर उसके बाद वो कितना हारा है या उससे पहले वो कितना हार चुका है ये कैसे वेरीफाई करोगे? ऑफलाइन casino में minimum age for playing twenty one, the same rule of also the age of difference because my brother is age is eighteen and I want to open account my brother. Online में तो अट्ठारह है पर ऑफलाइन में इक्कीस है। मतलब मैं साउथ एशिया के भी casino में इक्कीस साल का ही बोर्ड लगा हुआ है बाहर, goa के अंदर भी इक्कीस साल की, इक्कीस साल से कम एज का बच्चा एक दिन भी कम हो तो आपको वो casino में गेमिंग जोन में जाने नहीं देंगे, जहाँ पे गेमिंग फ्लोर होता है वहां नहीं जाने देंगे। ऑनलाइन में अट्ठारह का है।
सत्येंद्र सिंह कह रहे सर आप शेयर बाजार के बारे में भी सिखा दिया करो। नहीं बॉस, मैं शेयर बाजार में मैं कोई देखो gambling तो मैं कर चुका हूँ, शेयर मार्केट में तो मैं इन्वेस्टर हूँ, मैं ट्रेडिंग नहीं करता हूँ। मैंने बहुत साल पहले ट्रेडिंग करी थी, मेरे को लॉस हुआ था। मैं अब पैसा शेयर के ऊपर रिसर्च करता हूँ और ज़्यादा नहीं, मेरे, मेरा जो बकेट है उसके अंदर कुछ दस बारह कंपनियां, उन्हीं में ही मेरा हर अलग अलग फील्ड की कंपनी है, उसमें जो बिग शॉट कंपनी है उनमें मैंने पैसा लगा रखा है। और बाकी मैं अब इंडेक्स फंड को ज़्यादा फॉलो करता हूँ, मैं इस, क्योंकि एनर्जी ज़्यादा खर्च नहीं करना चाहता। Shyam Shetty, how much you earn from your affiliation with gambling website? Is it supporting you to travel and having a quality life? नहीं बॉस, मैं इन डेडिकेटेड वीडियो बनाने का उनसे पैसा चार्ज करता हूँ। जो भी मैं पैसा चार्ज करता हूँ वो मैं उनसे वीडियो का मैं उनसे रेट कम ज़्यादा करता रहता हूँ अपनी शर्तों के हिसाब से। और मेरी ट्रैवलिंग का खर्चा मैं उठाता हूँ। मैंने जितने भी, मैं एक महीना सिंगापुर, आपको क्या लगता है कि कोई आदमी एक महीने का थोड़ी खर्चा उठाएगा किसी का? दो दिन, चार दिन, एक हफ्ते का पैकेज देगा। मैं एक महीना थाईलैंड रहा, मैं एक महीना सिंगापुर रहा, मैं अभी दो महीने दुबई में रहा, पचपन दिन मैं दुबई में रहा हूँ। तो आपको क्या लगता है कंपनी इस बात का थोड़ी खर्चा उठाएगी कि दो दो महीने पड़े रहो विदेशों में, और वो भी एक्सपेंसिव कंट्रीज में। वो सब मैं अपने खर्चे पर चलाता हूँ। मेरा खर्चे बहुत कम होते हैं, सिर्फ रहने पर खर्चा होता है। मैं ये, ये मेरे तीन सौ रुपये की टी शर्ट है, या मेरा, मेरे शॉपिंग पे खर्चा नहीं है, मेरे को कोई पान बीड़ी सिगरेट शराब गुटखे का कोई खर्चा नहीं है मेरा, शॉपिंग तो है ही नहीं मेरी कोई, ट्रैवलिंग भी मैं कोई बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं करता हूँ। तो मेरे खर्चा सिर्फ मैंने अभी कुछ टाइम से अपने रहने पर मैंने फोकस किया है, क्योंकि मैं जो मेरे को, मैं चाहता हूँ कि मैं आराम से सोच सकूँ, उसके लिए मुझे अपना एक रूम चाहिए होता है, और मुझे एक ऐसा होटल चाहिए होता है जिसमें जिम और स्विमिंग पूल हो, तो इसलिए, और वो मैं अपने खर्चे पर, अपने दम पर, अपने खर्चे पर करता हूँ। मेरा अभी और मेरे को रहना था दुबई में, पर मेरे पास मेरा बजट ओवर हो रहा था, इसलिए मेरे को वापस आना पड़ा। कोई कंपनी क्यों किसी का दो दो महीने का खर्चा उठाएगी? मैं उनसे, मेरे को जब पैसों की जरूरत होती है मैं उनसे डेडिकेटेड वीडियो बनाने का पैसा लेता हूँ। जुआरी किसी की बात नहीं मानता, ये बात तो सच है। वो हार का, तभी तो कहता हूँ जुआ हमेशा हार में छूटता है। कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट्स सीविंग्स पे अकाउंट बनाना हूँ, सेफ टू विड्रॉल। विड्रॉल होता है, वो कोई भी बड़ी साइट हो विड्रॉल देगी, बात मीन्स की नहीं कोई भी हो। सही तो है का मतलब ये थोड़ी कि आप जीत जाओगे। सी मीन्स आप पूछ रहे हो कि सही तो है, वो सही इस मामले में कि आपने पैसा जमा किया तो विड्रॉल कर अपडेट हो जाएगा, आपने विड्रॉल किया तो विड्रॉल हो जाएगा, ब्लॉक नहीं करेगा आपके बड़ा जीतने पर। पर ये गारंटी थोड़ी कि आप वहां पे जीत जाओगे। अभी एक लड़के ने मेरे को मैसेज किया इंस्टाग्राम पे, उसने एक साल पहले पंद्रह सौ रुपये जमा किए थे। एक साल पहले उसने अकाउंट बनाया, मेरा प्रोमो कोड यूज किया, पता नहीं पंद्रह सौ रुपये उसने जोश जोश में डाल दिए, उसके बाद वो भूल गया या उसका खेलने का मन किया पता नहीं, या अपडेट नहीं हुआ, मुझे नहीं मालूम। उसने अभी थोड़े दिन पहले बोला कि मैंने ना ये पंद्रह सौ रुपये जमा किए थे, अपडेट नहीं हुए।
हम भी बड़ा हैरान हुए, हमने वो स्क्रीनशॉट आगे शेयर किया उसकी प्लेयर आईडी के साथ। उन्होंने वो एक साल पहले चेक किया कि हाँ भाई पैसे डिपॉजिट हुए थे पर अपडेट नहीं हुए थे, उसकी आईडी ब्लैंक थी। उन्होंने वो पंद्रह सौ रुपये अपडेट किए। अब वो लड़का मुझे इसलिए परेशान कर रहा है, वो क्या कर रहा है कि वो उसमें से रोज दो सौ रुपये विन करता है या सौ रुपये विन करता है और विड्रॉल कर रहा है। अब वो उसको विड्रॉल नहीं करके करने को दे रहे हैं क्योंकि वो कह रहे हैं कि यार पंद्रह सौ रुपये आपने डाले हैं, आपने एक साल तक खेला भी नहीं और आप खेल रहे हो, सौ सौ रुपये विड्रॉल कर रहे हो, तो वो विड्रॉल लेट कर रहे हैं या पता नहीं क्या नहीं कर रहे। तो वो अभी उसका मैंने उसने दो सौ रुपये विड्रॉल किए हैं तो दो सौ रुपये विड्रॉल करवाए और मैंने उसको ब्लॉक कर दिया क्योंकि भाई सौ सौ दो दो सौ रुपये की मैं मेरे दिन में सौ मैसेज आते हैं, उसका पंद्रह सौ रुपये अपडेट नहीं हो रहा था, एक साल बाद वो करवा दिया, विड्रॉल नहीं हो रहा था। अब वो कह रहा है कि दो सौ रुपये कह रहा है सर आपको बोलना पड़ता है, डायरेक्ट क्यों नहीं कर रहे? अरे आप साल भर बाद पैसा अपडेट करवा रहे हो, साल भर कहाँ थे? और वो विन भी नहीं किया एक्चुअली में, मैं आपको बता रहा हूँ हो क्या रहा है। वो इसलिए विड्रॉल नहीं दे रहे हैं क्योंकि वो खेला नहीं है। उसने पंद्रह सौ रुपए डाले, पता नहीं किस वजह से वो डर गया, क्या हुआ, उसने नहीं खेला। अब वो बिना खेले वो पंद्रह सौ रुपए निकाल रहा है, तो वो कह रहे हैं कि ये अनप्लेड अमाउंट है ना, आपने जमा किया, आप खेल ही नहीं रहे हो, आप कह रहे हो मेरा पैसा वापस दे दो, खेलो तो सही। तो वो अनप्लेड अमाउंट को नहीं विड्रॉल करने देते जल्दी, छोटे अमाउंट को। तो मैंने फिर उनको बोल के उसका दो सौ रुपये का विड्रॉल करवाया। उन्होंने मुझे बता दिया कि दो सौ रुपये में इसने खेला नहीं है, ये पंद्रह सौ में से दो सौ निकाले, अब तेरह सौ रह गए हैं। तो मुझे मजबूरन उसको ब्लॉक करना पड़ा। मैंने कहा ये तेरह सौ रुपये के लिए अभी कम से कम पांच बार मुझे और परेशान करेगा। नहीं, विड्रॉल में गोपाल रहा विड्रॉल में नहीं वो टीडीएस काटते हैं। अगर आपने ऑनलाइन ट्रांजैक्शन किया तो शायद काट सकते हैं, पर कैश वगैरह में तो कोई, आप जितना अमाउंट जीतोगे उतना अमाउंट आपको दे देंगे वो। मैं कैश ही बाइंग करता हूँ। सर क्या दस हजार जमा करके पाँच सौ रुपये भी नहीं कमा सकते? हाँ कमा सकते हो, दस हजार रुपये जमा करके आप पाँच सौ रुपये कमा सकते हो। दस में से नौ दिन कमाओगे, बीस में से उन्नीस दिन कमाओगे, पर एक दिन जब गलती करोगे तो पूरा दस हजार चले जाएगा। Sir thank you for your motivation, I got a job in Dubai in bank of credit card sales. और मैंने आपका चैनल तब ज्वाइन किया था जब मैंने शुरू शुरू में ऑनलाइन gambling गेम्स में खेलना शुरू किया था। जगमोहन सिंह अथानी, आप दुबई में हो? मैं अभी दो महीने दुबई में ही था। अ, सर जी सीबिन्स वेबसाइट है वो डिपॉजिट को तो तुरंत हो जाता है लेकिन विड्रॉल में लेट करते हैं, इनका कोई ट्रैप तो नहीं है क्या? अगर मान लेते कि ट्रैप है तो आपके पास समझदारी कि जब तक विड्रॉल ना हो तब तक खेलो मत, अगली बेट अगला गेम ही मत खेलो। मैं हमेशा बोलता हूँ हो सकता है इनका ट्रैप हो, तो आपके पास भी तो एक तरीका है ना कि आपने विड्रॉल की रिक्वेस्ट दी है, विड्रॉल जब तक नहीं हो रहा मत खेलो। अब आपके अंदर कीड़ा उछल रहा है, आप खेले जा रहे हो, मान लो बड़े विड्रॉल तो हुआ नहीं, उससे पहले आपने जीरो कर दिया, तो हो सकता है इनका ट्रैप हो। मैं तो खुद ये बात बोलता हूँ, अगर विड्रॉल की रिक्वेस्ट दे दी है तो जब तक विड्रॉल नहीं हो रहा तब तक खेलो ही मत।
इन casino दे roulette में मिनिमम कितने नंबर कवर करने चाहिए और जैकपॉट नंबर कैसे बनाना चाहिए, इसके ऊपर मैंने कई वीडियो बनाए हुए हैं ऑलरेडी। मैं ज़्यादा से ज़्यादा बारह पंद्रह नंबर कवर करता हूँ और सभी नंबरों पर बराबर अमाउंट नहीं लगाता हूँ। जिस नंबर का मेरे को लगता है कि ये नंबर, ये दो तीन नंबर आ सकते हैं, उन पर मेरा अमाउंट ज़्यादा होता है। वो नंबर कैसे चुनना है कि वो दो तीन नंबर कौन से होंगे, मैं दो तीन नंबर जैकपॉट बना के चलता हूँ। बाकी एक दो चिप रैंडम नंबर पे लगा देता हूँ, जैसे स्क्वायर लगा दिया, डबल लाइन लगा दी, तो मान लो उस पर बॉल आई तो कम से कम ये कि जितना अमाउंट का बेट लगा है उतना या उसके आसपास का अमाउंट तो वापस मिल ही जाता है। बस पचास हजार ही है क्या सर मैक्सिमम आउटर बेट कम है ये तो। हर casino में लिमिट होती है, अगर लिमिट ना हो ना तो अरबपति लोग तो जुए को, casino को खाली कर दें। लिमिट इसलिए बनाई जाती है क्योंकि Roulette एक बार अपनी लिमिट को भी क्रॉस कर देगा तब उस दिन सारा पैसा जीरो हो जाएगा। नहीं तो हर, नहीं तो अरबपति लोग तो एक ही बार में पीछा करते रहेंगे, हर बेट को डबल करते रहेंगे, दसवीं बार, बीसवीं बार, पचासवीं बार तो आएगा ही आएगा, और अगर नहीं आया तो इसका मतलब चीटिंग है। सर आपने सही बोला कि जुआ का, जुए का एंड रिजल्ट जीरो है। मैं बीस दिन में बीस लाख विन किया और एक दिन में तीन लाख पचास हजार हार गया। अब मैं जुआ खेलूं या छोड़ दूं? मुझे सुसाइड का थॉट आ रहा है, एक लाख लोन पे हूँ। बताओ, जब आपने बीस दिन में दो लाख रुपए जीता, एक दिन में साढ़े तीन लाख रुपए हार गए। यही तो मैं कह रहा हूँ कि हमेशा जब ज्यादा पैसे से कम पैसा बनाते हो तो यही होता है। अभी छोड़ दो इसको, एक डेढ़ लाख दो लाख रुपए प्लस में भी थे, अब डेढ़ लाख रुपए माइनस हो। गेम में ये होता ही रहता है। आपने दो लाख प्लस में नहीं बंद किया, आप डेढ़ लाख माइनस में ही बंद कर दो, नहीं तो ये डेढ़ लाख रुपए कब पंद्रह लाख बन जाएगा पता भी नहीं चलेगा। नहीं, ज्यादा पैसे जीतने पर सीविंस ब्लॉक नहीं करता है ये, मतलब बड़ी सीविंस क्या कोई भी बड़ा प्लेटफॉर्म ज्यादा पैसे जीतने पर ब्लॉक नहीं करता है। ये टुच्चा मुच्ची जो साइट्स होती है ना छोटी मोटी, ये करती हैं ये हरकतें। अयाज ये एक्शन कह रहे हैं, मुझे हैरानी होती है जब लोग बोलते हैं मैं दस लाख हार गया, बीस लाख हार गया, पता नहीं ये लोग इतने पैसे कैसे हारते हैं। बॉस ये एक दिन में एक बार में नहीं हारते ना, ये थोड़ा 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 करके हारते हैं और लगातार नहीं हारते हैं। जिस दिन ये सोचते हैं कि आज हारे तो आज बंद कर देंगे, उसी दिन ये थोड़ा सा जीत जाते हैं। ये ग्राफ ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसे करके नीचे ही जाता है।
अननोन बॉय कह रहे ज़्यादा विड्रॉल करने पर टैक्स भरना पड़ेगा। वो तो बॉस आपका बैंक आपसे पूछेगा या आपका चार्टेड अकाउंट जब साल में आईटीआर भरेगा तो जब बैंक की स्टेटमेंट दोगे तो ट्रांजेक्शन होंगी, तब वो आपसे पूछेंगे, तो अगर आप, आप जो उसमें डिक्लेयर करोगे उस हिसाब से टैक्स बनेगा। ये आपका सलाह ज़्यादातर सी, सी ए इसको मैनेज करेगा। क्या लक काम करता है? नहीं, लक कोई काम नहीं करता, लक वक सब कमजोर लोगों की बातें होती है। Is the casino is a good atmosphere because I want to take my mother 49 in with casino. हाँ, casino बहुत सेफ है, वीमेन्स के लिए बहुत सेफ है और बहुत सारे लोग अपनी फैमिली लेकर के आते हैं, अपने पेरेंट्स के साथ आते हैं, अपने वाइफ के साथ आते हैं। मैं खुद अपनी फैमिली के साथ जाता हूँ, बच्चे तो गेमिंग फ्लोर तक नहीं जा पाते, मैं और मेरी वाइफ जाते हैं। वहाँ पर बहुत सारे हस्बैंड वाइफ आते हैं, लोग अपने पेरेंट्स फैमिली के साथ आते हैं। उस मामले में बिल्कुल सेफ है, मतलब casino, आपके साथ कोई भी किसी भी तरह की कोई बदतमीजी कुछ भी नहीं होगी। तो मैं अब इसको बंद करता हूँ। How many person can play roulette in a game same table? Depend करता है कितने कलर मौजूद है। अगर चार कलर की टेबल है तो चार लोग खेलेंगे, आठ कलर की टेबल है तो आठ खेलेंगे, छह है तो छह खेलेंगे। पर उसके अलावा खेल इससे भी कई ज्यादा रहे होते हैं, पर वो लोग वो टेबल पर नहीं खेल रहे तो बीच में आके सिर्फ आउटर बेट रख के चले जाते हैं। जो बैठ करके प्ले करते हैं वो तो उतनी प्ले करेंगे जितनी टेबल पर कलर है। बाकी के लोग जो होते हैं वो आउटर बेट लगाते हैं। एक मिनट, जूस आया मेरे लिए, जूस, क्योंकि मैं डेढ़ घंटे से बोल रहा हूँ तो इसलिए जूस आया। प्रोफेशनल gambling जानकारी, आप सही बोल रहे हो सर। इवन ऑड ट्रिक बताएँ। इवन ऑड और रेड ब्लैक सेम ट्रिक है। आप जो तरीके से रेड ब्लैक प्रेडिक्ट करोगे वही ऑड इवन है, कोई उसकी अलग ट्रिक नहीं होती। आउटर बेट की सबकी सेम ट्रिक होती है जज करने की। वैभव शर्मा कह रहे जीएसटी कट रहा है अभी casino में goa पर, कुछ casino में कट रहा है, कुछ casino पर कैश बाइंग करने पर नहीं कट रहा है। तो ये आप जाने से पहले फोन करके पूछ सकते हो या वहाँ जा करके भी आप ट्राई कर सकते हो। सारे casino आसपास ही होते हैं। जुआ कैसे छोड़े? जुआ छोड़ने के लिए मैंने छह वीडियो की सीरीज बनाई हुई है, हाउ टू लीव gambling, जुआ कैसे छोड़े, आप वो देख लेना इस चैनल पर। बॉस अब मैं इसको बंद कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को कुछ अर्जेंट काम भी है और पता नहीं मेरा आज लंबा लाइव करने का मेरा मन नहीं है। नहीं, आंवला जूस नहीं है, ये लीची जूस है, लीची, अ, लीची का जूस है।
सर हारे हुए गैम्बलर की स्टोरी लाइए प्लीज सर। हारे हुए की स्टोरी की कोई नई स्टोरी आएगी तभी मैं बताऊंगा, क्योंकि ऐसे मनगढ़ंत थोड़ी सुना दूंगा कुछ भी। हाँ ऐसा सत्ताईस लाख का लॉस है, सेविंग्स पर से बाईस लाख का लोन है, बहुत परेशान हूँ सर जी। राकेश जी आप ग्रेट हो, आपको आपको लगे तो कुछ बताना, बहुत परेशान हूँ, एक महीने के लिए घबरा गया जॉब से। बॉस देखो अभी क्या है ना, जब आदमी से कुछ गलती हो जाए या आदमी का टाइम खराब होना, तो उस समय ना सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट रोल होता है ना, वो होता है अपने आप को शांत रखना, अपने दिमाग को शांत रखना। आप कहोगे कि हाँ ये तो मेरे लिए कहना आसान है, भाषण देना बहुत आसान है, पर मुश्किल है तभी तो हर आदमी नहीं कर पाता। अपने आप को शांत रखो, थोड़ा रुको, फिर ऑब्जर्वेशन शुरू होगी, आपका दिमाग आपको खुद गाइड करेगा, खुद सजेस्ट करेगा। अभी आपका लॉस हो गया, कुछ भी हो गया, आप जितना पैनिक करोगे, जितना परेशान रहोगे ना, उतना जो चीजें बची हैं, जो और क्षेत्र हैं आपकी लाइफ के, वो सब खराब हो जाएंगे। सर क्रिकेट बैटिंग में दो लाख हार गया हूं, फिर भी थोड़ा थोड़ा अमाउंट लग ही जाता है। बॉस थोड़ा ही अमाउंट लगाना है और विनिंग अमाउंट थोड़े से ज्यादा होना चाहिए। आप देखोगे आपकी हार तो तब भी होगी। हमेशा प्लेयर की खासियत क्या होती है कि वो हर दिन जीतने के लिए नहीं खेलता है, गैम्बलर रोज जीतने के लिए खेलता है। ये दोनों की सोच में फर्क है, प्लेयर और गैम्बलर। हमेशा अगर आप जुआ नहीं छोड़ पा रहे तो कम से कम प्लेयर बनो, गैम्बलर नहीं। तो जब आप छोटे अमाउंट से खेलते हो और बड़ा अमाउंट आपका विनिंग होता है, मतलब उसका डबल या डबल से ज्यादा, तो क्या होगा कि अगर आप कम बार कम बार हारोगे और ज्यादा बार जीतोगे, क्योंकि आपके ऊपर अमाउंट का डर नहीं हावी होगा। दूसरा, अगर आप बराबर बराबर भी हार जीत रहती तो भी आप प्रॉफिट में रहोगे। Sir playing roulette we can drink alcohol at the same time. ये सबसे खतरनाक गोपाल रॉय, सबसे खतरनाक कॉकटेल होता है gambling और अल्कोहल। शराब पीनी है, बार में जाओ, पब में जाओ, खूब पियो, खूब पियो, पी पी के गिर जाओ, पड़ जाओ, कोई दिक्कत नहीं। जुआ खेल रहे हो, casino में जाओ, जुआ खेलो, हारो, वापस आ जाओ, जीतो, वापस आ जाओ। शराब के लिए बार बना है, जुए के लिए casino बना है। casino में जाकर के जुआ भी खेलो और शराब भी पियो तो बहुत खतरनाक कॉकटेल है। खोपड़ी पर ऐसा शैतान नाचेगा, मतलब एक तो शैतान है, उसको ऊपर से दारू और पिला दिया आपने। अगर आपको दारू पीने का मन है, अल्कोहल लेना है, तो आप जाओ ना, बार में जाओ, casino में जाओ, बड़े बड़े अच्छे होटल में जाओ, जुए के साथ मत ड्रिंक करना।
Sharma incredible ideas, walk करने से हेल्थ अच्छी होती है, जानते सब है करता कोई नहीं है, ऐसा ही बैटिंग में होता है। हाँ बहुत सही बात बोली आपने, जानते सब है करता कोई नहीं है। क्या लक काम करता? नहीं, कोई लक नहीं काम करता। Stop gambling, stop gambling, good night Gopal Roy. चलो दोस्तों, एस के म्यूजिक आपका रिप्लाई किया तो है मैंने, कि आपने बोला ना कि आपका 2 लाख रुपए का लॉस हो गया है क्रिकेट के अंदर। ये रिप्लाई को आप 1000 बार लिख दोगे तो थोड़ी मैं बार बार रिप्लाई कर दूंगा। I am coming goa after 1 month, you are able to meet me, most welcome, definitely I I will meet you. पर हम जुए की कोई बात नहीं करेंगे। मेरी एक ही कंडीशन होती है, आप मेरे घर आओ, खूब घंटों बात करेंगे, चाय पे आओगे चाय पियेंगे, खाने पे आओगे खाना खाएंगे, बस जुए को, पैसे को, बिजनेस को लेके कोई बातचीत मत करना मुझसे, बाकी जो मर्जी बात करना, ठीक है। तो मोस्ट वेलकम। अगर मैं goa में हुआ तो मैं आपसे डेफिनेटली मिलूंगा, नहीं भी हुआ तो मैंने नदी के सामने लाइब्रेरी खोली है, वहां बैठना, चाय पीना, थोड़ा नज़ारे का नज़ारे लेना, और कोई दिक्कत नहीं। संदीप नारायण बताया जुए के जीएसटी का क्या सीन है। जीएसटी कुछ जगह पर लोग काट रहे हैं, कुछ जगह पर नहीं काट रहे हैं। कपिल कह रहे हैं सर आपसे मिलना चाहता हूँ, मैं जुए की बात नहीं करूंगा, आपसे मिलना चाहता हूँ। हाँ मिलना चाहते तो आ जाओ, मोस्ट वेलकम। मैं कब मना कर रहा हूँ, मेरा थोड़ी goa आएगा तो कोई भी आ सकता है। अ, casino में प्रोफेशनल गेमिंग जानकारी कह रहे हैं, casino में लंगा लिखा है, ये नंगा लिखना चाहते हैं, casino में नंगा डांस भी होता है। नहीं बॉस, casino अय्याशी का अड्डा नहीं है, जुआ जुआ बहुत है लोगों को बर्बाद करने के लिए, यहाँ पर नहीं होता है, बाकी मतलब सिंगापुर में भी नहीं है ऐसा, थाई उसमें क्या नाम है, मलेशिया में भी नहीं था, जेंटिंग हाईलैंड में ऐसा। लाइव म्यूजिक होते हैं, ये नंग नाच वगैरह ये सब नहीं होता है। बाकी श्रीलंका के एक दो casino में होता था पोल डांस वगैरह, ज्यादा से ज्यादा पोल डांस होता होगा। और ये सब चीजें दिमाग में रख के आ रहे तो वैसे जुआ बर्बाद कर देगा। जुआ नहीं करेगा तो ये सब चीजों के चक्कर में लड़कियां बर्बाद कर देंगी। पता कैसे चलेगा सर आप goa में किस साइड पर हो? ये तो बॉस आपको मेरे वीडियो देख करके पता करना पड़ेगा। मेरे पास आज तक जितने भी सब्सक्राइबर आए हैं उसमें से 99% सब्सक्राइबर जो पहली बार goa में आए हैं वो लोग भी सीधा मेरे घर आते हैं, सीधा मेरे घर आ जाते हैं एड्रेस ढूंढ करके। नॉर्थ goa में रहता हूँ, बड़ा इजी एड्रेस है, आप आ जाओ। मैं एड्रेस ऐसे पब्लिकली देता नहीं हूँ, और मैं goa में हुआ तो आपसे जरूर मिलूंगा।
चलो दोस्तों, okay, good bye, thank you. Rakesh, एक दिन आपके बहुत सारे सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो आप अपने पुराने सब्सक्राइबर को मत भूलना। बॉस, अ, मैं ना इमोशनल नहीं हूँ, पर मैं सेंसिटिव हूँ। मैं, मुझे आज भी अपने उन सब्सक्राइबर के भी नाम याद हैं जो मेरे 40 व्यूज आते थे ना, तब भी मेरे को, मेरे से बात करते थे। और 3 साल पहले, ये चैनल तो अभी 1.5 साल पहले बना है travel and knowledge पर। अंकेश है एक, एक कविता जांगरा है, और, और भी 2-3 लोग हैं। अगर मैं ध्यान दूं तो मुझको उनके सबके नाम याद आ जाएंगे। वो सब लोग मुझे आज से 3 साल पहले जब मैं दिल्ली में था तब वो मेरे को कमेंट करते थे, या मेरी साइकिलिंग जो मैंने कश्मीर से कन्याकुमारी साइकिल चलाई थी उस दौरान कमेंट करते थे, मुझे उनके नाम तक याद है। आज भी कभी-कभी उनके कमेंट आते हैं तो बड़ी खुशी मिलती है। तो, अ, मान लो अगर कल को ऐसा हुआ कि भी अगर सब्सक्राइबर बढ़ गए तो को-, मुझे अगर नहीं भी याद रहा तो कोई भी याद दिलाएगा तो याद आ जाएगा। मैं ऐसा थोड़ी कहना और नहीं नहीं यार मेरे को याद नहीं है या वो नहीं है, पर ऐसा होने नहीं वाला। मेरे चैनल जिस तरह की मैं बा-, मेरी भाषा शैली है, मैं जैसे मुंह फट तरीके से बात करता हूँ, मेरे जैसे लोगों के चैनल बढ़ते नहीं है, क्योंकि लोगों को मक्खन वाले चैनल ज़्यादा अच्छे लगते हैं, लुभावने चैनल ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और दूसरा हो सकता है कि मेरी भी खोपड़ी पे जिस दिन मेरे बात आ गई तो मैं उस दिन, मैं हो सकता है उससे पहले मैं खुद ही यूट्यूब छोड़ दूं। जब तक चल रहा है चल रहा है, चला रहे हैं। चलो, जिनका कमेंट छूट गया है उनका अगले लाइव में कमेंट ले लेंगे। Thank you, good bye, sweet dream, शब्बा खैर। सकारात्मक रहना, नेगेटिव लोगों से दूर रहना, और जुआ छोड़ना ही एकमात्र रास्ता है जुए से जीतने का। बाकी आपकी मर्जी। Okay, good bye, thank you.